हाँ जी बच्चे लोग, कैसे हैं आप सब? हाँ मुझे पता है आप सब बहुत अच्छे हैं और पढ़ाई भी कर रहे हैं ना? क्यों नहीं करेंगे भाई, क्यों नहीं करेंगे? अब आपके एग्जाम्स का टाइम आ गया है तो पढ़ाई तो करनी पड़ेगी ना, है ना? तो चलिए आप और हम मिलकर पढ़ाई के सफ़र को थोड़ा और आसान बना देते हैं, हमेशा की तरह जैसा मैं कहती हूँ, ठीक। और आज हम बात करते हैं अनुवादन यानी कि ट्रांसलेशन के बारे में। हमने अब तक बहुत सारी चीज़ें पढ़ ली हैं, है ना, इस चैप्टर में बहुत सारी चीज़ें कवर कर ली हैं। आज हम जिसकी बात करने जा रहे हैं वो है अनुवादन। क्या बात करेंगे अब हम? अनुवादन यानी कि ट्रांसलेशन के बारे में, ठीक है। तो जब हम अनुवादन की बात कर रहे हैं तो अभी तक हमने क्या पढ़ा था? हमने पढ़ा था कि भैया डीएनए से एमआरएनए कैसे बनता है। अब हम बात करेंगे एमआरएनए से क्या हो रहा है, प्रोटीन संश्लेषण हो रहा है, यानी कि प्रोटीन सिंथेसिस की प्रोसेस हो रही है, या बोलो क्रिया हो रही है, या एमआरएनए से प्रोटीन संश्लेषण का मतलब प्रोटीन का निर्माण हो रहा है, ये भी कह सकते हो, है ना। तो हमने क्या बोला यहाँ पर, एमआरएनए, इससे क्या हो रहा है, प्रोटीन संश्लेषण, प्रोटीन सिंथेसिस बोल दो या संश्लेषण बोल दो, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। यहाँ लिख देती हूँ ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो, है ना, प्रोटीन संश्लेषण या फिर सिंथेसिस, ठीक है। यहाँ पे ये क्रिया देखी जाती है। अब ये जो एमआरएनए है ये क्या है, ये एक पॉली, ये क्या है, ये जो है ये क्या है, ये एक पॉली न्यूक्लियोटाइड है, ठीक है। मतलब कि एमआरएनए का जो स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, जो संरचना होती है वो कैसी होती है, पॉलीन्यूक्लियोटाइड होती है, ठीक है। और ये जो पॉलीन्यूक्लियोटाइड है ये क्या, ये क्या है, हाँ अच्छा पहले इसको समझो, ये कैसी श्रृंखला है। अब अगर मैं प्रोटीन की बात करती हूँ तो कैसी श्रृंखला होती है ये, हाँ ये कैसी श्रृंखला होती है भाई, पॉली, पॉलीपेप्टाइड, ठीक है, पॉलीपेप्टाइड चेन होती है ये, ठीक है। ये क्या है, पॉलीपेप्टाइड चेन है। और हमने क्या बोला, एमआरएनए क्या है, पॉलीन्यूक्लियोटाइड स्ट्रक्चर है। अब <clears throat> ये दोनों चीजें हमको पता चल गई हैं कि पॉलीन्यूक्लियोटाइड स्ट्रक्चर है और ये क्या है, पॉलीपेप्टाइड चेन है। इस चीज को याद रखना, यानी कि हम ये भी कह सकते हैं कि ये जो पॉलीन्यूक्लियोटाइड संरचना है या फिर ये जो स्ट्रक्चर है पॉलीन्यूक्लियोटाइड से किसका निर्माण हो रहा है, पॉलीन्यूक्लियोटाइड से पॉलीपेप्टाइड चेन का निर्माण हो रहा है, हम ये भी कह सकते हैं। या फिर एमआरएनए से प्रोटीन संश्लेषण हो रहा है ये कह दो, या फिर पॉलीन्यूक्लियोटाइड से पॉलीपेप्टाइड चेन का निर्माण हो रहा है ये कह दो, दोनों में से कुछ भी कह सकते हो आप, ठीक है। तो यहाँ पर कंफ्यूजन वाली कोई चीज नहीं है। चलो इसको आगे बढ़ाते हैं। अब मैं कहती हूँ कि भाई मेरे पास क्या है, एक सेल है, <clears throat> है ना, हमेशा की तरह मैंने कहा मेरे पास एक सेल है, ये क्या है आपका, कोशिका, है ना। कोशिका को हम क्या कहते हैं, सेल कहते हैं, ठीक है। कोशिका के अंदर क्या होता है, हर बार की तरह मैंने बताया है कि आपके पास यहाँ पर क्या है, ये केंद्रक है, ठीक है, केंद्रक जिसको हम क्या कहते हैं, न्यूक्लियस कहते हैं, ठीक है, इस केंद्रक के अंदर क्या होता है? इस केंद्रक के अंदर हमको पता है गुणसूत्र होते हैं, और गुणसूत्र के अंदर क्या है हमारे पास भैया? हमारे पास यहाँ पर क्या है? डीएनए है। हम्म, लो, हमने गुणसूत्र नहीं बनाया, हमने डीएनए बना के यहाँ पे समझा दिया। ठीक है, तो अभी हमने क्या पढ़ा था? अभी हमने पढ़ा था भाई अनुलेखन की क्रिया पढ़ी थी हमने। अभी क्या पढ़ रहे हैं देखो, हम अभी पढ़ रहे हैं अनुवादन। ठीक है, पर हमने डीएनए में क्या पढ़ा था? अनुलेखन, यानी कि ये जो डीएनए है, इस डीएनए से जो एमआरएनए बना था, ठीक है, ये जो प्रोसेस था ये क्या था? अनुलेखन, है ना, अनुलेखन। ठीक है, ये क्या पढ़ा था हमने यहाँ पे? अनुलेखन, जो कहाँ होता है? जो आपके केंद्रक में होता है, याद रखना। ठीक है, कहाँ हो रहा है? केंद्रक में होता है, है ना। ये कहाँ हो रहा है? ये अनुलेखन की क्रिया कहाँ हो रही है? केंद्रक में हो रही है। लेकिन अब हमको क्या बात करनी है? अब हम अनुवादन, यानी कि हम क्या काम करेंगे, हम क्या काम करेंगे, हाँ, अब हम बात करेंगे कि भाई यहाँ जो ये जो डीएनए है, डीएनए से क्या बना है, यहाँ पर एमआरएनए बना है जो केंद्रक से बाहर आ गया है। इस एमआरएनए से क्या होगा? हाँ, इस एमआरएनए से प्रोटीन सिंथेसिस होगा, यानी प्रोटीन संश्लेषण होगा, है ना। प्रोटीन सिंथेसिस लिख रही हूं मैं यहाँ पे। ठीक है, तो ये जो प्रोसेस है एमआरएनए से प्रोटीन संश्लेषण होना, ये जो प्रोसेस है, ठीक है, ये प्रोसेस क्या कहलाएगा आपका? अनुवादन। ठीक है, ये प्रोसेस क्या कहलाएगा आपका? अनुवादन। ठीक है, यहां से, यहां से जब डीएनए से ये एमआरएनए बना है, ये कहाँ आ गया है आपके? हम्म, बनने के बाद यहाँ एमआरएनए आ गया है। एमआरएनए बनने के बाद कहाँ आ गया है ये? ये आ गया है आपके कोशिका द्रव्य में। ठीक है, कोशिका द्रव्य में यह आ गया है। ठीक है, ये कहाँ आ गया है? कोशिका द्रव्य में आ जाता है। और फिर क्या होता है, कोशिका द्रव्य में आता है तो फिर ये क्या करता है? प्रोटीन सिंथेसिस की प्रोसेस करता है, यानी कि प्रोटीन संश्लेषण करता है। ठीक है, अब समझ में आ गया। तो यहाँ पर सवाल अगर आपके पास आएगा कि भैया ये जो डीएनए है, डीएनए से एमआरएनए बनने का प्रोसेस कहाँ होता है, तो कहोगे केंद्रक में होता है। लेकिन जो एमआरएनए से प्रोटीन सिंथेसिस बनने का सारा कार्यक्रम होता है वो कहाँ होता है आपका? कोशिका द्रव्य में। ठीक है, ये चीज आपको क्लियर है ना, बिल्कुल क्लियर हो गई है, कोई डाउट नहीं है यहाँ पे, है ना। चलो आगे बढ़ जाते हैं। देखो यहाँ ये आपका अनुवादन है भाई, ठीक, ये हम्म ठीक है ना, ये आपका अनुवादन है कि यहाँ पर हमने क्या बोला है कि एमआरएनए में न्यूक्लियोटाइडों की श्रृंखला का अमीनो अम्ल की पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला में परिवर्तन को ही हमने क्या बोला, अनुवादन बोला है। ठीक है ना, ये क्रिया कोशिका द्रव्य में राइबोसोम की सतह पर होती है। ठीक है, राइबोसोम एमआरएनए के पांच सिरे से जुड़ा होता है तथा इसकी तीन सिरे की तरफ गति होने से एमआरएनए के कोडोन अनुवादित हो जाते हैं। ठीक है, अब ये जो अनुवादन की क्रिया है ये तीन चरणों में क्या होती है, पूरी होती है। चलो देख लेते हैं कौन-कौन से तीन चरण होते हैं। हम्म, चलो फिर तीन चरण देखते हैं इसके, है ना। तो हमने यहाँ पे जब अनुवादन क्रिया के चरणों की बात कर रहे हैं हम कि तीन चरण, ठीक है, तीन चरण कौन से हैं ये देख लेते हैं, है ना। तो सबसे पहला चरण क्या आ रहा है आपके पास, ये हम बात कर रहे हैं एमआरएनए की। सबसे पहला जो हमारा पास टॉपिक आ रहा है एमआरएनए। तो यहाँ पर जब हम एमआरएनए की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर क्या होता है, हमारे पास एक श्रृंखला है, ठीक है, ये रही आपकी श्रृंखला, ठीक, ये लो, ये क्या है, ये आपका फाइव डैश है, ये आपका थ्री डैश है। अब इसके ऊपर क्या होते हैं, इसके ऊपर हमारे पास नाइट्रोजन क्षार होते हैं या बोले नाइट्रोजन बेस होते हैं, है ना। ये रहा इस तरीके से, मैं इसे डॉट डॉट बना देती हूँ। हम्म, ये क्या है, नाइट्रोजन बेस बोल दो या नाइट्रोजन क्षार, ठीक है, ये इस पे है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, हम्म, यहाँ पे क्या हो रहा है बताओ, कौन बता सकता है कि इसके ऊपर हमने बोला कि मैं लिख देती हूँ, चलो ये क्या है, नाइट्रोजन बेस, है ना, जिसको हमने क्या बोला, नाइट्रोजन क्षार, ठीक है। ये जो क्या है, ये क्या है, नाइट्रोजन बेस। अब यहाँ क्या होता है, ये क्या होता है, त्रिक में मौजूद होते हैं। ये कैसे मौजूद होते हैं, ये त्रिक की सूचना होती है। ये क्या होती है, त्रिक की सूचना होती है, ठीक है। ये क्या होती है, त्रिक की सूचना होती है। यहाँ पे जो नाइट्रोजन बेस होते हैं इनके ऊपर क्या होती है, त्रिक की सूचना होती है, ठीक है, नाइट्रोजन बेस के ऊपर, ठीक। तो पहली चीज एमआरएनए के बारे में ये आ गई, ठीक है। दूसरा आता है टीआरएनए, ठीक। दूसरा हम किसकी बात करते हैं, टीआरएनए की बात करते हैं। ये दूसरा आ गया आपका टीआरएनए। अब इस टीआरएनए में क्या होता है, हमने बोला कि इसके ऊपर क्या है, एक त्रिक की सूचना होती है जो क्या काम करती है, जो प्रोटीन सिंथेसिस की प्रोसेस करती है, ठीक है, या प्रोटीन संश्लेषण की सिंथेसिस, ठीक है, या संश्लेषण की, संश्लेषण की क्या काम कर रही है, क्रिया करती है, है ना, की क्रिया या प्रोसेस, ठीक है ना। तो यहाँ ये जो प्रोटीन सिंथेसिस हो रहा है इस त्रिक के ऊपर, तो टीआरएनए क्या काम करता है, इसको पढ़ने का काम करता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या बोला, हमने बोला कि ये क्या है हमारे पास, ये फाइव डैश टू थ्री डैश है ना, फाइव टू थ्री डैश है। हमने बोला इसके ऊपर क्या है, ये नाइट्रोजन बेस है, ये नाइट्रोजन क्षार है, ठीक है। और हमने क्या बोला, ये क्या है, त्रिक की सूचना यहाँ पर होती है। ये नाइट्रोजन क्षार के ऊपर क्या होता है, ये नाइट्रोजन, नाइट्रोजन क्षार है, ठीक है, इसके ऊपर त्रिक की सूचना है, यही बोला हमने। अब ये जो सूचना है, ये जो सूचना है यहाँ पर, ठीक है, इस सूचना, सूचना जो होता है इसको पढ़ने का काम कौन करता है, इसको पढ़ने का काम, कौन करता है, है ना, जो पढ़ने का काम है कौन करता है, टीआरएनए। और टीआरएनए का कौन सा पार्ट करता है, ग्राही, जो ग्राही भाग होता है वो काम करता है। अगर टीआरएनए की संरचना आपको याद हो तो हमने कुछ इस तरीके से बनाई थी, ऐसे करके, ठीक है, ये आपकी टीआरएनए की संरचना थी, ठीक। और हमको पता था नीचे की तरफ क्या होते हैं, एंटीकोडॉन होते हैं, है ना। हमने क्या बोला, यहाँ क्या होते हैं, एंटी कोडॉन होते हैं, ठीक है। ये क्या काम करते हैं, ये सूचना को पढ़ने का काम करते हैं। सूचना यहाँ से आई, इस तरीके से आई, ठीक है, और क्या हुआ, हाँ, यहाँ सूचना यहाँ से गई, यहाँ से गई, यहाँ से गई, यहाँ से गई, यहाँ क्या है, ग्राही वाला भाग है आपका, और यहाँ से सूचना जो है पहुंच जाती है जहां पर इसको पहुंचना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये काम होता है, हम्म, टीआरएनए। अब यहाँ पे क्या होता है, फिर जब हम तीसरा पार्ट हमारे पास आ जाता है भैया आरआरएनए, ठीक है, तो तीसरा पार्ट हमारे पास क्या आ गया, आरआरएनए, ठीक है, आरआरएनए। अब यहाँ इस आरआरएनए में क्या होता है, इस आरआरएनए में अनु-, अनुलेखन की जो क्रिया होती है, यहाँ पर जो अनुलेखन क्रिया है, अनुलेखन क्रिया जो है, क्रिया के लिए क्या करता है, ये सतह प्रदान करता है, ठीक है, सतह प्रदान करता है, करेक्ट। ये जो आरआरएनए क्या कर रहा है, जो जितनी भी प्रोसेस हो रही है ये अनुलेखन की जितनी भी प्रोसेस हो रही है उसके लिए स्पेस प्रोवाइड करा रहा है, सतह प्रोवाइड करा रहा है ये, ठीक है, बहुत ही अच्छा और नेक काम कर रहा है। अब ये जो आरआरएनए होता है ये क्या होता है, ये डिफरेंट टाइप का होता है, ठीक है, ये क्या है आपके अलग अलग तरीके का, ठीक है। तो इसके जो टाइप्स हैं वो टाइप कैसे हैं, हाँ, एक टाइप इसका आ जाता है भाई यूकैरियोट्स में, ठीक है, ये आ गया यूकैरियोट्स में, दूसरा किसमें आता है, प्रोकैरियोट्स में आ जाता है, ठीक है। एक आगा आ गया आपका यूकैरियोट्स में, दूसरा आ गया प्रोकैरियोट्स में। जब मैं यूकैरियोट्स की बात कर रही हूँ तो यूकैरियोट्स में क्या आ रहा है, यहाँ पर एट्टी एस आ जाता है, ठीक है, क्या आ गया एट्टी एस, प्रोकैरियोट्स में सेवेंटी एस आ जाता है यहाँ पर, ठीक है, टाइप में इसके राइबोसोम इसके, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, राइबोसोम का टाइप है ये। अब एट्टी एस की जब मैं बात कर रही हूँ तो एट्टी एस में क्या है, एक तो लार्ज सब यूनिट है, है ना, लार्ज सब यूनिट, ठीक है, और एक क्या है, स्मॉल सब यूनिट है, ठीक है। राइबोसोम कैसा होता है, ऐसे करके होता है ना, हम्म, ऐसे करके ऐसे होता है ना राइबोसोम, है ना, तो ये लार्ज है, ठीक है, और ये स्मॉल है, ठीक है। तो दो सब यूनिट यहाँ है, बिल्कुल ऐसे ही सेवेंटी एस में भी हो गया कि भाई ये लार्ज सब यूनिट हो गई, ठीक है, और एक स्मॉल हो गई, ठीक है, तो जब लार्ज सब यूनिट की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर लार्ज सब यूनिट क्या है यहाँ पर, हाँ, तो लार्ज सब यूनिट यहाँ पे क्या आ जाती है आपकी, लार्ज आ गई भैया सिक्सटी एस और स्मॉल आ गई आपकी फोर्टी एस। ठीक है, ये तो आ गया आपका एट्टी एस में। जब हम सेवेंटी एस की बात करते हैं तो सेवेंटी एस में आपकी आ जाती है जो लार्ज है वो कौन सी आ गई आपकी फिफ्टी एस, ठीक है, और जो स्मॉल है वो आ गई आपकी थर्टी एस। ठीक है, तो ये आपकी सब यूनिट्स कुछ इस तरीके से आ जाती हैं। इतनी बात क्लियर है सबको, है ना, क्लियर है सबको इतनी बात? आगे बढ़ जाते हैं और थोड़ा सा इसका डायग्राम देख लेते हैं, है ना। एक पेज यहाँ पे जोड़ना पड़ेगा अपने को, हाँ पेज जोड़ लेते हैं। ठीक, तो जब पेज जोड़ लेते हैं तो एक बार इसका डायग्राम देख लेते हैं। यहाँ पर ये क्या हो गया आपका, ये है आपका एमआरएनए। ठीक, ये आपका है एमआरएनए, ये है आपका फाइव डैश से थ्री डैश। इसके ऊपर हमने क्या बोला, त्रिक मौजूद होते हैं, है ना। कैसे होते हैं देखो, ये सपोज करो ये ए है, U G C G U A A G. ये सिर्फ एक सपोज कर रहे हैं हम, ये नहीं कह रहे कि यही सीक्वेंस चल रहा है, कुछ भी सीक्वेंस हो सकता है। ये तो हमने एक सिर्फ यहाँ पर लेट किया है, यानी सपोज किया है कि हमारे पास ये है यहाँ पर। ठीक है, अब यहाँ पे इसके ऊपर क्या होता है, इसी के ऊपर मौजूद होता है भैया राइबोसोम, क्योंकि एमआरएनए क्या कर रहा है, है ये जो क्या बोलते हैं यहाँ पे प्रोवाइड करवाएगा स्पेस। तो यहाँ पर ये कैसा होता है, कुछ इस तरीके से यहाँ पे ये तीन यहाँ पे आ जाएंगे और छोटी वाली सब यूनिट यहाँ पर आ जाएगी। ये क्या है आपकी लार्जर सब, लार्जर यूनिट है ये, है ना, लार्ज सब यूनिट है ना, और ये वाली क्या है आपकी स्मॉल सब यूनिट। ठीक है, दो सब यूनिट है। तो ये कौन सी है आपकी, ये क्या है आपकी एट्टी एस है ना, सिक्सटी एस सॉरी, ये कौन सी है आपकी लार्ज सिक्सटी एस हो गई, और ये स्मॉल वाली क्या है फोर्टी एस हो गई है, है ना। ठीक, इतनी चीज सबको क्लियर है ना, सबको समझ में आया यहाँ तक? ठीक, चलो आगे बढ़ जाते हैं। अब यहाँ पर तीन चीजें आती हैं भाई, कौन सी तीन चीजें आती हैं? हम्म, यहाँ पर एक आ जाता है आपका पी, एक आ जाता है ए, ठीक, और एक और साइट आती है भाई तो जो थोड़ी बाहर की तरफ आ जाती है। यहाँ पे नाम क्या क्या होते हैं इनके, हाँ नाम होता है भैया एक प्रमोटर हो गया, ठीक, हमने क्या कहा, ये प्रमोटर हो गया, ये ए हो गया और ये ई आ जाता है यहाँ पर।
लो अलग से लिख देते हैं ताकि समझ में आ जाए, ठीक है। तीन चीजें होती हैं, मैं अभी बताती हूँ कि तीन चीजें क्या होती हैं। तो यहाँ पर एमआरएनए जो है हमने क्या बोला, एमआरएनए फाइव टू थ्री डैश है, ठीक है। हमने क्या बोला, फाइव टू थ्री डैश है ये एमआरएनए। अब हमने बोला इसके ऊपर ये क्या है, नाइट्रोजन क्षार है इसके ऊपर, हम्म, ये क्या है, ये नाइट्रोजन क्षार है, लिख देती हूँ मैं, नाइट्रोजन क्षार है ये, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, इसकी सतह के ऊपर राइबोसोम मौजूद है, ठीक। देखो इसकी सतह के ऊपर राइबोसोम मौजूद है यहाँ पर, ठीक है, और ये सतह प्रदान करते हैं टीआरएनए के लिए। ये जो राइबोसोम है यहाँ पर क्या हो रहा है, टीआरएनए के लिए सतह प्रदान कर रहे हैं राइबोसोम्स में, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, अब यहाँ जो एमआरएनए है, यहाँ जो एमआरएनए है ये, ठीक है, ये जब कोशिका द्रव्य से क्या होगा, बाहर आएगा। ये जब कोशिका द्रव्य से क्या हो रहा है, बाहर आ रहा है, है ना, बाहर आ रहा है या आता है, ठीक है। तो ये क्या करता है, ये प्रोटीन सिंथेसिस के लिए, ठीक है, जब कोशिका द्रव्य से बाहर आता है तो इसे प्रोटीन सिंथेसिस के लिए क्या चाहिए होती है, हाँ, जो प्रोटीन सिंथेसिस होता है उसके लिए क्या चाहिए, इसको जगह चाहिए, यानी कि सतह चाहिए, है ना। तो ये जो सतह होती है ये एमआरएनए इसको क्या करता है, प्रोवाइड कराता है, ठीक है। ये सतह किसने दी है इसको, ये एम, ये जो राइबोसोम है, ठीक है, एमआरएनए पे जो राइबोसोम है, ठीक है, फाइव डैश पे, यहाँ जो फाइव डैश पे राइबोसोम है, यहाँ पर राइबोसोम के साथ ये क्या करता है, सतह लेने के लिए यहाँ जुड़ जाता है, जो कि क्या कर रहा है, आरएनए की बड़ी सतह है, यहाँ पर जो आरएनए की बड़ी सतह है इसके साथ जुड़ जाएगा, ठीक है। और राइबोसोम में दो स्थल होते हैं, हमने जैसे कि बोला है, एक ये सिक्सटी एस हो गया और ये फोर्टी एस हो गया है, ठीक है, ये दो है, ठीक है। अब ये तो ठीक है, लेकिन हमने बोला इस राइबोसोम के अंदर भी दो सतह हैं, ये तो क्या है, इसके यूनिट्स है कि एक ऊपर वाला एक नीचे वाला, लेकिन इसके अंदर क्या है, इसके अंदर दो पार्ट होते हैं, ठीक। एक होता है पेप्टाइड जिसको हम पी बोलते हैं, इस पेप्टाइड को हमने क्या, पी को हमने क्या बोला, पेप्टाइड हो गया ये, ठीक है, ये क्या है, पेप्टाइड है। और ये ए क्या है हमारा, अमीनो एसिटाइल स्थल, ठीक है, ये क्या है, पेप्टाइड स्थल है ये, ठीक है, और ये क्या है, अमीनो एसिटाइल स्थल है जिसको हमने ए बोला, ठीक। अब यहाँ पे एक और चीज आती है जिसको हमने क्या बोला, एग्जिट बोला। ये जो ई है, ठीक है, ये क्या है, एग्जिट स्थल, ठीक है, ये ई क्या है यहाँ पर, एग्जिट स्थल है, ठीक है, यानी कि यहाँ जो भी काम हुआ है वो, वो काम यहाँ बाहर की तरफ आने के लिए। अब ये जो पी और ए है, ठीक है, पी और ए है, ये यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ टी आर एन ए आते हैं बाहर से, ठीक है, पी और ए में, ठीक है, कैसे आते हैं, चलो नेक्स्ट पेज पे समझाती हूँ मैं इसको, है ना, कैसे आ रहे हैं। तो ये देखो, ये जो पी और ए वाले ही, सिर्फ यही संरचना मैं नेक्स्ट पेज पे बना के दिखाती हूँ, ठीक है, कैसे आते हैं देखो।
ये इस तरीके से है, ये एक ऐसे है ऊपर वाला और नीचे वाला। हमने कहा ये क्या है, ए है, ठीक है, ये क्या है, पी है, और यहाँ क्या है, ई है, ठीक है, यहाँ पे क्या है, ई है, है ना। अब यहाँ पे हमने क्या बोला, यहाँ पर क्या है, पी और ए में क्या आ रहे हैं, टी आर एन ए आ रहे हैं, ठीक है। तो टी आर एन ए की संरचना कैसी होती है, कुछ ऐसी होती है, देखो, ठीक है, ये क्या है आपके टी आर एन ए है, ठीक है, ये T R N A, T R N A क्या है, देखो ये यहाँ पर आ रहे हैं, पहले पहले यहाँ पर आएंगे, ठीक है, यहाँ पर आ गए, ये आ गया आपका टी आर एन ए, यहाँ पर मैं लिख देती हूँ यहाँ पे टी आर एन ए, ठीक है, ये टी आर एन ए है, पहले ये ए में आ गया। अब ये जो टी आर एन ए है ये कहाँ जाएगा, इस पी वाले पोर्शन पर जाएगा, यानी पेप्टाइड पर जाएगा, ठीक है। तो ये जो टी आर एन ए है ये यहाँ आ गया, ठीक है, ये आ गया आपका टी आर एन ए, यहाँ पर आ गया ये, ठीक है। ये टी आर एन ए अभी यहाँ से कहाँ आ गया, यहाँ आ गया, ठीक। यहाँ जब इसका सारा काम पूरा हो जाएगा तो ये क्या करेगा, एग्जिट करेगा, ठीक है, एग्जिट करेगा। फिर ये यहाँ से टी आर एन ए कहाँ आ गया, यहाँ पे टी आर एन ए आ गया और इसने क्या कर लिया, इसने यहाँ से एग्जिट कर लिया, ठीक है, इसने क्या कर लिया, यहाँ से एग्जिट कर लिया। अब बिल्कुल ये वाला टी आर एन ए तो यहाँ आ गया, तो जब ये यहाँ आ जाएगा तो ये वाला यहाँ आ जाएगा, फिर ये यहाँ पहुंचेगा तो जो ये वाला था वो यहाँ आ जाएगा, ये यहाँ पहुंचेगा तो ये वाला यहाँ आ जाएगा, ये यहाँ पहुंचेगा तो ये वाला यहाँ आ जाएगा, और पूरी क्या होती है सीक्वेंस इस तरीके से चलती रहती है कि एक हटा तो दूसरा आया, दूसरा हटा तो तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, इस तरीके से ये सीक्वेंस यहाँ पे चलती रहती है, ठीक है। इतनी बात कितने बच्चों को समझ में आ गई है कि अच्छा ऐसा यहाँ पे होता है, बताओ क्लियर है ये चीज? तो ठीक है, है कि यहाँ पर ये चीजें होती हैं। बताओ कितने बच्चों को ये चीजें क्लियर हो गई? हो गई बढ़िया तरीके से। चलो फिर आगे बढ़ जाते हैं, है ना। इसके बाद आता है हमारे पास प्रोटीन, ठीक है, प्रोटीन आता है। तो प्रोटीन क्या होता है, तो जो प्रोटीन है, ये जो प्रोटीन है इसकी छोटी इकाई क्या होती है, हाँ, सबसे छोटी इकाई को हम क्या कहते हैं, अमीनो अम्ल या अमाइनो एसिड, ठीक है, या फिर अमीनो अम्ल, ठीक है, ओके ना। अब ये जो अमीनो एसिड है ये सब क्या करते हैं, जब जुड़ते हैं आपस में, ये जो जुड़ते हैं तो क्या बनाते हैं, ये प्रोटीन बनाते हैं। बहुत सिंपल सा फंडा है, क्या कर रहे हैं, प्रोटीन बनाते हैं, ठीक, समझ गए कि प्रोटीन है, प्रोटीन की सबसे छोटी इकाई हमारे पास अमाइनो एसिड है, यानी कि अमीनो अम्ल है। और ये क्या करते हैं, जब अमीनो अम्ल है ये जुड़ते जाते हैं, जुड़ते जाते हैं, जुड़ते जाते हैं, तो क्या बनाते हैं, ये प्रोटीन बनाते हैं। इतनी बात क्लियर? हम्म, प्रोटीन बनाते हैं, ठीक है। और ये प्रोटीन होता है ये कैसी एक पॉलीपेप्टाइड, ये जो प्रोटीन है ये क्या है, ये पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला होती है, ठीक है, पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला है। कैसी श्रृंखला है, चलो एक डायग्राम में देख लेते हैं, है ना, कैसी है ये देखो। ये क्या है, अमीनो एसिड है इसके अंदर, फिर एक और अमीनो एसिड जुड़ा हुआ है, ठीक, ये दूसरे से जुड़ा हुआ है, ठीक, ये तीसरे चौथे से ऐसे जुड़ा हुआ है, ठीक है, इस तरीके so on so on so on, और यहाँ पे भी so on so on so on. तो ये क्या, पॉली मतलब बहुत सारी, है ना, पॉली मतलब बहुत सारी, ठीक है, तो यानी कि बहुत सारी पेप्टाइड की क्या है, ये श्रृंखला है, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये श्रृंखला कुछ इस तरीके से मौजूद होती है। अब अगर इसके मैं डायग्राम की बात करूं कि भैया डायग्राम कैसे बनाओगे आप इसका, यहाँ पे फिर एक पेज जोड़ना पड़ता है अपने को, है ना, डायग्राम कैसे बनाओगे इसका देख लेते हैं। हम्म, तो जब हम इसका डायग्राम बनाएंगे तो देखो एक श्रृंखला ये रही हमारे पास, जिसको हम सी सी ओ ओ एच ऐसे लिखते हैं। यहाँ पर ये क्या है, आर है, आर क्या है, ये क्रियात्मक ग्रुप है ये, ठीक है। यहाँ आर आ जाएगा, फिर यहाँ पर आपका एन एच टू आता है, है ना, और एन एच टू आता है, और यहाँ क्या आता है आपका एच आ जाता है। अब ये किससे जुड़ा हुआ होता है भाई साहब, ये जुड़ा हुआ किससे होता है, हम्म, ये दूसरे के साथ जुड़ा होता है। यहाँ पर N H two C H, फिर यहाँ आर आ गया जो क्रियात्मक ग्रुप है, यहाँ सी ओ ओ एच, कुछ इस तरीके से जुड़ा हुआ होता है। अब जो यहाँ पर ये सी ओ ओ एच है, इसको हम कैसे लिख सकते हैं, हम्म, ये जो सी ओ ओ एच है इसको हम कैसे लिख सकते हैं, इसको हम सी डब ऐसे करके ना डबल बॉन्ड ओ और ओ एच ऐसे लिख सकते हैं, ठीक। और यहाँ जो ये एन एच टू है, इस एन एच टू को हम कैसे लिख सकते हैं, इस वाले एन एच टू को हम कैसे लिख सकते हैं, इसको आप लिख सकते हो एन, ठीक है, यहाँ आ गया एच, यहाँ आ गया एच, ठीक है, इस तरीके से इसको हम लिख सकते हैं। चलो अगले पेज पे समझाते हैं फिर कैसे लिखना है इसको। तो अगले पेज पे देखो कि यहाँ पर ये कैसे बना, यहाँ पर ये एन एच टू यहाँ वाला तो ऐसे ही रह गया, ये सी सी ये एच, ठीक है, ये आर, ये ऐसे बन गया है, ठीक है ना, ये तो एज इट इज रहेगा। अब इसके साथ हमने क्या बोला, इसको हम कैसे लिख सकते हैं, अच्छा पहले उससे पहले समझो कि ठीक है, यहाँ पर हमने इसको कैसे लिखा है, हमने क्या बोला कि हम इसको कैसे लिख सकते हैं, जो सी है, हाँ, इसको हमने कैसे लिखा, इसको हमने लिखा डबल बॉन्ड ओ करके, ठीक है ना, ठीक है, और यहाँ पर ओ एच आ गया है, ठीक, और ये किसके साथ जुड़ा है, ये जुड़ गया है आपके, कौन से कलर से लिखा था ये, ब्लू से, हाँ, तो यहाँ पे एन आ जाएगा आपका, है ना, एन को हमने कैसे लिखा, यहाँ एच आ गया, यहाँ एन आ गया, यहाँ एच आ गया, इसको हमने ऐसे लिख दिया एन एच टू को, ठीक। इसके बाद हमने फिर सी, फिर यहाँ पर फिर एच आ गया, है ना, यहाँ पर क्या आ गया आपका आर आ गया, यहाँ सी ओ ओ एच आ गया, ठीक है, करेक्ट, हाँ ऐसा ही है, ठीक। अब यहाँ क्या करेंगे, यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर एक जल अणु क्या करेंगे हम निकाल देंगे। जल अणु मतलब यहाँ पर वाटर मॉलिक्यूल को निकालेंगे। तो वाटर मॉलिक्यूल क्या निकलेगा यहाँ पर हमारा, यहाँ से हमारा जो वाटर मॉलिक्यूल है वो क्या है, ये वाला ओ एच आ गया आपका, है ना, ये क्या है ओ एच आ गया आपका, ठीक। और ये जो एच है, ये एन है, ये एच है, ये वाला क्या है, ये आपका क्या है भैया, है, ये है जल अणु जो इसमें से निकल जाएगा, ठीक। क्या करेगा ये, निकल जाएगा, ठीक है। तो इसमें से मतलब कि ये वाला पोर्शन जो है, ये वाला पोर्शन ये इस तरीके से बाहर निकल के आ गया है, ठीक। जब ये बाहर निकल के, आहा, अब फिर से, फिर से यहाँ पे एक पेज जोड़ना पड़ जाएगा। हम्म। तो देखो क्या बन गया हमारे पास, जब हमने इसको निकाल दिया तो हमारे पास N H two C C double bond O, यहाँ पर आ गया एच, यहाँ पर आ गया आर, ठीक है। और यहाँ पे ओ के साथ क्या आ गया फिर हमारा एन एच टू, इसके साथ आ गया सॉरी एन एच, फिर सी, फिर सी ओ ओ एच, ठीक है, यहाँ आ गया एच, यहाँ आ गया आर, फिर सो ऑन, ये ऐसे चलता रहता है। यहाँ पर हमको क्या मिल गया, यहाँ पर आपको क्या मिल गया, एक पेप्टाइड बॉन्ड देखने को यहाँ पर मिल जाता है। यहाँ क्या है, ये किससे जुड़ा हुआ है, पेप्टाइड बॉन्ड से जुड़ा हुआ है। यहाँ पर ये पेप्टाइड बॉन्ड बन जाता है, ठीक है, पेप्टाइड बॉन्ड। तो यहाँ पर एक अमीनो एसिड यहाँ आ गया आपका और दूसरा क्या आ गया, ये आ गया। इस तरीके से ये आपकी संरचना बन जाती है। क्लियर? इतनी बात सब बच्चों को क्लियर हो गई है, है ना? थम्स अप दिखाओ फटाफट, आ गया समझ में? हम्म, चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ जाते हैं, है ना। अब आता है हमारे पास देखो अनुवादन की क्रिया। तो जब मैं अनु-, अनुवादन की क्रिया करते हैं तो यहाँ सबसे पहले क्या आता है आपका अमीनो एसिड, अमीनो एसिड का सक्रियकरण, सक्रियकरण, ठीक है, नंबर वन पे ये आ जाता है हमारे पास, ठीक। सबसे पहले जब जो क्रिया है, क्रिया में सारे पार्ट्स हैं वो ये हैं। दूसरे नंबर पे क्या आता है आपका सक्रिय अमीनो अम्ल का टी आर एन ए से जुड़ना, ठीक है, दूसरे नंबर पे ये आ जाएगा आपका। तीसरे नंबर पे हम क्या पढ़ेंगे, तीसरे नंबर पे हमारे पास आता है पॉलीपेप्टाइड, पॉली पेप पॉली, अरे बाप रे, पॉलीपेप्टाइड, पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला का प्रारंभन, का प्रारंभन, ठीक है, प्रारंभन किससे होता है? ए यू जी और जी यू जी से होता है, ठीक है। यानी कि जहां से ये जो श्रृंखला है पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला जहां से प्रारंभ हो रही है, तो वो दो जगह हैं जहां से प्रारंभ होती है। तीसरा पॉइंट हमारे पास, चौथा यहाँ पे हमारे पास क्या आता है भाई, हम्म, ये जो पॉलीपेप्टाइड है, पॉलीपेप्टाइड, पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला जो है हमारे पास, दीर्घीकरण होना इसका, का दीर्घीकरण, ठीक है, यानी कि लंबा होना इसका, बढ़ते जाना, ठीक है। फिर हमारे पास क्या आता है, फिर हमारे पास क्या आता है भाई, हाँ, फिफ्थ नंबर पे, फिफ्थ नंबर पे हमारे पास आता है ये जो पॉलीपेप्टाइड है, पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला, श्रृंखला का समापन, ठीक है। अब जो चीज शुरू हुई है भैया खत्म तो होगी, है ना, ऐसा तो नहीं कि चलती रहेगी चलती रहेगी चलती रहेगी, खत्म तो होगी। तो ये किससे होती है समाप्त? U A A, U G A और यू ए जी, ये क्या है, इसका समापन पॉइंट है, यानी कि जहां पर क्या होता है ये खत्म हो जाता है। हम्म, इतनी बात कितने बच्चों को समझ में आएगी, आ गई है, ये बताओ कि ये जो पांच स्टेप है यहाँ पर अनुवादन की क्रिया पूरी इसी में क्या होती है, खत्म होती है। बताओ कितने बच्चों को समझ में आ गई है? हम्म, मेरे ख्याल से तो समझ में आ जानी चाहिए, कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, है ना? आ गई है ना समझ में? ठीक, चलो आगे बढ़ जाते हैं, है ना, चलो आगे बढ़ते हैं। ये देखो, ये आपका सबसे पहले आता है अमीनो अम्ल का सक्रियकरण, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है, अमीनो अम्ल का सक्रियकरण एटीपी की उपस्थिति में अमीनो, अ, एसाइल सिंथेटेज एंजाइम द्वारा होता है। यानी कि यहाँ पर क्या है, अमीनो एसिड है, अमीनो एसिड का एटीपी है, ठीक है। प्रेजेंस किसकी है, या अमीनो एसाइल की प्रेजेंस है, तो इसकी प्रेजेंस में क्या हो रहा है, ये जो अमीनो एसिड है इसमें से एएमपी क्या होता है, यहाँ पर देखो क्या हो रहा है, हाँ ये सब यहाँ से निकल जा रहा है, ठीक है। और क्या बन रहा है यहाँ पे, हम्म, पायरोफॉस्फेट बन रहा है यहाँ पे, ठीक है। क्या बन रहा है, पायरोफॉस्फेट। तो यहाँ पर क्या है भाई, इस क्रिया के फलस्वरूप मध्यवर्ती पदार्थ अमीनो एसाइल, ये जो अमीनो एसाइल है, ठीक है, एडेनिलिक अम्ल एएमपी सिंथेटेज जटिल अमीन, जिसको हमने क्या बोला, amino acid acyl adenylic AMP synthetase complex बनता है, ठीक है। ये पूरा का पूरा क्या है, एक ही है, ठीक है, पूरा का पूरा क्या है, ये एक ही है जो बन रहा है, ये जो कॉम्प्लेक्स है, ठीक है, ये पूरा बन रहा है इसकी प्रेजेंस में, ठीक है। प्लस यहाँ पर क्या बन रहा है, प्लस यहाँ पे पायरोफॉस्फेट भी बन रहा है, ठीक है। ये क्या है, पायरोफॉस्फेट है, ठीक है। तो पूरा का पूरा एक तो ये बन रहा है आपका और दूसरा ये बन रहा है आपका, तो दो चीजें यहाँ पे मिल रही हैं हमको। देखो कैसे है ये समझाती हूँ, ठीक, कैसे बन रही है देखो यहाँ समझो कि हमने क्या बोला कि भाई हमारे पास क्या है, ये अमीनो एसिड है, ठीक, अमीनो एसिड, ठीक है, प्लस इसके साथ क्या कर रहे हैं हम, एटीपी प्लस कर रहे हैं, ठीक है, एटीपी। अब प्रेजेंस किसकी है, अमीनो एसाइल की प्रेजेंस है इसके ऊपर, ठीक है, यहाँ पे प्रेजेंस किसकी है, अमीनो एसाइल सिंथेटेज एंजाइम, ठीक है, इसकी प्रेजेंस है यहाँ पे। अब इसकी प्रेजेंस में क्या हो रहा है, इसकी प्रेजेंस में हमको क्या मिल रहा है, एक यहाँ पर कॉम्प्लेक्स एंजाइम मिल रहा है, कॉम्प्लेक्स हमको एक वो मिल रहा है, क्या बोलते हैं, एंजाइम, ठीक है। क्या मिल रहा है हमको, अमीनो एसिड के साथ हमको एएमपी मिल रहा है जुड़ा हुआ, ठीक है, यानी कि भाई हमने इसको क्या बोला, ये क्या है आपका कॉम्प्लेक्स एंजाइम बनाया यहाँ पर, ठीक है, किसने बनाया, सक्रिय अमीनो एसिड ने बनाया, सक्रिय अमीनो एसिड ने बनाया, ठीक है। प्लस इसके साथ हमको यहाँ पे क्या मिल गया, प्लस हमको यहाँ पे पीपी, ठीक है, यानी कि पीपी क्या है हमारा, पायरोफॉस्फेट, ठीक है, पायरोफॉस्फेट यहाँ पर हमको मिल गया। तो ये क्या है हमारा, अमीनो अम्लों का सक्रियकरण, यानी कि एक्टिवेशन ऑफ अमीनो एसिड मिला है हमको यहाँ पर, ठीक है। दूसरा आता है हमारा सक्रिय अमीनो अम्ल का टीआरएनए के साथ जुड़ना, ठीक है। तो टीआरएनए के साथ जुड़ जाएगा, कैसे जुड़ेगा टीआरएनए के साथ, हमने कहा ये हमारा अमीनो एसिड है, ठीक, ये क्या है, अमीनो एसिड है हमारे पास, ठीक। अमीनो एसिड के साथ हमने यहाँ पे क्या जोड़ रहे हैं, हमारे पास अमीनो एसिड के साथ हमारे पास क्या था, एएमपी था यहाँ पे हमारे साथ, ठीक है। एएमपी प्लस टीआरएनए के साथ जुड़ रहा है ना ये, है ना, ये क्या है, टीआरएनए है, ठीक है। कहाँ जुड़ रहा है ये हमारे साथ, टीआरएनए के साथ जुड़ रहा है हमारे पास, ये ये रहा टीआरएनए। अब जब ये टीआरएनए के साथ जुड़ जाएगा तो हमको क्या मिल जाएगा यहाँ पर, हमको यहाँ पर कुछ अलग ही चीज मिल रही है। क्या चीज मिल रही है हमको यहाँ पे, अमीनो एसिड के साथ हमको टीआरएनए, टीआरएनए T R N A plus A M P मिल रहा है हमको यहाँ पे, और प्लस वही अपना पीपी ग्रुप मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो रहा है हमारे साथ, ठीक है, कि भाई देखो सक्रिय अमीनो अम्ल टीआरएनए की क्रिया करके उसके तीसरे डैश पे, थ्री डैश पे जुड़ जाता है और एंजाइम यहाँ पर अलग हो जाता है। यानी कि ये जो हमको मिला था, ठीक है, ये जो हमको मिला था यहाँ वाला जो प्रोसेस है वो जो हमको मिला है, इसके साथ हमने ये जो टीआरएनए है उसको जोड़ दिया है, तो हमको क्या मिला है, ये तो मिला ही मिला है, प्लस यहाँ पर एंजाइम भी मिल गया है हमको, ठीक है। ये क्या है, यहाँ पर एंजाइम है, ठीक। चलो आगे बढ़ जाते हैं और नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट है भाई हमारा कि भाई पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला का समारंभ, ठीक है, यानी कि इनिशिए जो समाप्त होता है, ठीक है, इनिशिएशन मतलब सम, सॉरी इनिशिएशन यानी समारंभ, यानी कि उसको आरंभ करना है ना, या फिर उसको हम प्रारंभन भी बोलते हैं, है ना। तो यहाँ पर क्या होता है, जो एमआरएनए है वो राइबोसोम की छोटी उप इकाई यानी कि थर्टी एस से जाके जुड़ जाता है, है ना। फिर क्या करता है, ये टीआरएनए समृद्ध एमआरएनए थर्टी एस से जाके जुड़ जाएगा। फिर क्या होगा, इस चरण में सर्वप्रथम जो फॉर्माइल मेथियोनिन टीआरएनए है एमआरएनए के प्रारंभिक कोडोन एयूजी से जाके जुड़ जाता है। देखो यहाँ पे होता क्या है, समझाते हैं, है ना। यहाँ पे, यहाँ पे एक पेज जोड़ना पड़ेगा, पेज जोड़ना पड़ेगा, ठीक है। हम्म, तो यहाँ पर हम एक पेज जोड़ेंगे, ठीक। हम बात कर रहे हैं, अयो हम किसकी बात कर रहे हैं भैया, हम प्रारंभन की बात कर रहे हैं। प्रारंभन में हमने बोला था जब प्रारंभन की बात हो रही है तो प्रारंभन कहाँ से हो रहा है, प्रारंभन हमारा हो रहा है ए यू जी और जी यू जी, ठीक है, इससे हो रहा है, ठीक है ना। हम्म, हाँ ये देखो यहाँ लिखा था ना ए यू जी और जी यू जी, है ना, प्रारंभन लिखा था, ठीक, ये पढ़ना है। तो यहाँ पर हमने क्या बोला, ये क्या है आपका फाइव टू थ्री डैश है, फाइव टू थ्री डैश, ये क्या है आपका एम आर एन ए, ठीक है। हमने क्या बोला, इसके ऊपर आके राइबोसोम आके बैठ जाएगा ऐसे करके, सब बड़ी सब यूनिट और यहाँ क्या आ गई छोटी सब यूनिट। इसके अंदर हमने बोला तीन जगह होती हैं, कौन सी होती है भैया, एक ये हो गई आपकी ए, है ना, दूसरी क्या हो गई यहाँ पर आपकी पी, और एक हो जाता है एग्जिट, है ना, एक क्या होता है यहाँ पर एग्जिट हो जाता है। ये इस तरीके से आपके पास हमने अभी थोड़ी देर पहले ऐसी एक इमेज देखी थी ना, ऐसा ही कुछ बनाया था। तो यहाँ पर क्या होता है, हम कहते हैं कि यहाँ पर हमारे पास क्या है, जहां ये पी है यहाँ पर हमारे पास क्या है, क्या हो गया, यहाँ पर पी के पास, यहाँ पे हमारे पास क्या है, हमारे पास है भाई ए यू, ए यू और जी यहाँ पर है, ठीक है, ए यू जी यहाँ पर है। अब भैया टी आर एन ए आएगा, हम ये भी तो बात कर रहे हैं, यहाँ से टी आर एन ए आएगा, ये रहा आपका टी आर एन ए, ये रहा आपका टी आर एन ए, ठीक है, बहुत सारे बहुत सारे बहुत सारे। अब ये टी आर एन ए आया यहाँ पर, यहाँ आ गया, ठीक। अब यहाँ वाला टी आर एन ए कहाँ पहुंच गया, यहाँ पर आया, ठीक है। अब यहाँ पे ए यू जी था, यानी कि यहाँ पे क्या हो रही है, यहाँ पे एक क्रिया प्रारंभ हो रही है, स्टार्ट हो रही है, है ना। तो ये यहाँ पर आया, ये क्या करेगा यहाँ पे, यहाँ पर क्या करेगा, हाँ यहाँ पर इसके पास एक क्या है, यहाँ पे इसके पास क्या है, मिथेनोनिन, ठीक है, क्या है यहाँ पर, कौन सा कलर उठाए, मिथोनाइन, ठीक है। देखो यहाँ देखो क्या है ये, मिथोन, मिथियोनिन, ठीक है, क्या है ये, मिथियोनिन, ठीक है। हम देखो क्या कह रहे हैं कि सबसे पहले फॉर्माइल मिथियोनिन टीआरएनए एमआरएनए के प्रारंभिक कोडोन से जाके जुड़ जाता है, ठीक है। तो ये क्या है, टीआरएनए जो है ये एमआरएनए का ये क्या है, ये प्रारंभिक कोडोन है, प्रारंभिक कोडोन। इसके साथ आके क्या करेगा ये, यहाँ जो टीआरएनए ये है ये इसके साथ यहाँ पर आके क्या होगा, जुड़ जाएगा, ठीक है, यहाँ पर आके क्या है, जुड़ जाएगा। हम्म, और ये मिथियोनिन क्या कर रहा है, मिथियोनिन को कोड करता है। ये यहाँ पे जो मिथियोनिन मौजूद है उसको क्या करता है, कोड करता है। कब करता है, पहले चरण में, ठीक है। यहाँ पर ये काम हो रहा है अपना, क्लियर इतनी बात। फिर हमारे पास आता भैया इसका दीर्घीकरण, ठीक है, कि दीर्घीकरण में क्या हो रहा है। तो दीर्घीकरण में हमने क्या बोला, हमारे पास एक पांच से तीन की श्रृंखला है, ठीक है, सारा काम होता जा रहा है, होता जा रहा है, अब ये खत्म होने के कगार पे आ गया है, ठीक है। यहाँ पर है, हमने क्या बोला कि हमारा राइबोसोम यहाँ पर पहुंच गया है अब, ठीक है, यहाँ पहुंच गया है, और यहाँ पर हमारे पास क्या है, टीआरएनए है हमारे पास, ठीक है, ये रहे आपके। तो यहाँ पर इसके अंदर क्या है, टीआरएनए है, ठीक, टीआरएनए, यहाँ भी टीआरएनए, ठीक है। तो यहाँ क्या है, टीआरएनए है। तो एक क्या होगा, हमने क्या बोला कि यहाँ से यहाँ आएगा, यहाँ से यहाँ आएगा, और ये एग्जिट करते रहेंगे, और ये प्रोसेस क्या है, ऐसे ही चलती रहेगी, यही बात कर रहे हैं। अब जब यहाँ पर दीर्घीकरण की बात आ रही है तो हमने कहा था जब ये स्टॉप पे आ जाएगा तो स्टॉप पे क्या मिलेगा आपको यहाँ पर, हम्म स्टॉप पे क्या मिलेगा लास्ट में, ये थ्री डैश आ गया, यानी कि यहाँ पर भाई समापन की क्रिया आ रही है, समापन पे हमको फिर से तीन कोड मिल जाएंगे। हम मानते हैं यहाँ पे यू ए ए मौजूद है, सपोज करो, ठीक है, यहाँ पर क्या है, यू ए ए मौजूद है। तो इतने में जब ये टी आर एन ए जब यहाँ से यहाँ पहुंच रहा है, यहाँ से यहाँ पहुंच रहा है, इतने में क्या हो रहा है कि यहाँ पर हमारा क्या है, यहाँ पे क्या है, हमारे अमीनो एसिड की चेन है, ठीक, यहाँ पे क्या है, ये अमीनो एसिड की चेन है, इसके ऊपर ये रही अमीनो एसिड की चेन, ठीक है।
अब जितनी देर में टीआरएनए यहाँ से यहाँ जा रहे हैं, यहाँ से यहाँ जा रहे हैं, भाई उतनी देर में क्या हो रहा है, यहाँ जो अमीनो एसिड है वो यहाँ पहुँच रहा है, है ना, यहाँ जो अमीनो एसिड है वो यहाँ पहुँच रहा है, और यहाँ क्या कर रहे हैं, ये एक दूसरे से जुड़ते जा रहे हैं, जुड़ते जा रहे हैं, जुड़ते जा रहे हैं, इस तरीके से क्या है, जुड़ते जा रहे हैं, ठीक है। और ये क्या कर रहे हैं, एक अमीनो एसिड की चेन बना रहे हैं। क्या है, अमीनो एसिड की, अमीनो एसिड की क्या बनाई है, चेन बना ली है इस तरीके से, ठीक है। और टीआरएनए क्या है, ऐसे काम करते करते टीआरएनए यहाँ पर क्या है, ये एग्जिट हो जा रहे हैं टीआरएनए, <clears throat> और अगले आते जा रहे हैं, अगले, मतलब ये है कि सिंपल सी चीज कि जितनी देर में यहाँ से यहाँ आ रहे हैं, यहाँ से यहाँ आ रहे हैं, उतनी देर में एक अमीनो एसिड एक जुड़ जा रहा है, ठीक है। जितनी देर में एक टीआरएनए इधर शिफ्ट हो रहा है, उतनी देर में एक अमीनो एसिड जुड़ जा रहा है, और एक चेन बनती जा रही है, चेन बनती जा रही है। यहाँ पर इसको बोलते हैं दीर्घीकरण, ठीक है। इसको क्या बोला हमने, दीर्घीकरण बोला, ठीक है। तो ये आपका क्या है, दीर्घीकरण है, यानी कि भैया क्या है, इलोंगेशन ऑफ पॉलीपेप्टाइड जिसको हम बोलते हैं, ठीक है। हम्म, ये देखो इस तरीके से आपका ये पूरा इस तरीके से दिया हुआ है, ऐसे चलता है पूरा ये, ठीक है ना। फिर इसके पश्चात राइबोसोम एमआरएनए के ऊपर खिसक जाता है, जिससे ए स्थल का टीआरएनए पी स्थल पर आ जाता है एवं ए स्थल फिर से खाली हो जाता है। ए खाली हो गया तुरंत वहां दूसरा टीआरएनए आ जाएगा। और इस क्रिया को क्या बोला हमने, ट्रांसलोकेशन बोला। इसको क्या बोला हमने, क्या बोला कि भैया यहाँ पे क्या है, हमने बोला एक ए है यहाँ पर, यहाँ पी है, यहाँ ई है। अब यहाँ जो टीआरएनए था, ठीक है, वो कहाँ खिसका, यहाँ पे। अब जब ये यहाँ खिसक गया है तो यहाँ तो खाली रह गया है। अब इसको भरने के लिए एक और टीआरएनए यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो ये जो प्रोसेस चल रहा है वो क्या है, ट्रांसलोकेशन है। अब ए स्थल पर तीसरे अमीनो अम्ल से युक्त टीआरएनए आ जाता है और पेप्टाइड बनने की क्रिया एमआरएनए के ऊपर थ्री डैश दिशा की ओर सतत चलती रहती है, ठीक है। फिर आता है आपका समापन। समापन में क्या होता है, दीर्घीकरण का क्रम संपूर्ण एमआरएनए के अनुवाद होने तक चलता रहता है। एमआरएनए के अंत में ए स्थल पर किसी एक का समापन कोडोन यानी कि टर्मिनेशन कोडोन यूएए, यूएजी अथवा यूजीए, ये रहा, ये देखो यूएए यहाँ आ गया ना। तो जब ये यहाँ पहुंचेगा तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे क्या होगा, ऑटोमेटिकली यहाँ पर ये समाप्त हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पहुँचने के साथ ही, ठीक है ना। आने पर प्रोटीन संश्लेषण रुक जाता है और पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला मुक्त हो जाती है। समापन कोडोन किसी भी अमीनो अम्ल के लिए विशिष्ट नहीं होते हैं। ये पॉलीपेप्टाइड को टीआरएनए से अलग कर देते हैं, राइबोसोम को दोनों उप इकाइयां भी इसके पश्चात अलग हो जाती है, ठीक है। इतनी बात कितने बच्चों को क्लियर हो गई, क्लियर ना? बताओ, थम्स अप दिखाओ फटाफट से, समझ में आ गया है, है ना? तो लैक ऑपरेन के बारे में जब हम बात करेंगे तो भाई जानते हैं कि इसको क्या बोला जाता है, जीन अभिव्यक्ति का नियम बोला जाता है। लैक ऑपरेन को क्या बोला जाता है, जीन अभिव्यक्ति का नियम बोला जाता है, ठीक है। देखो जीन की अभिव्यक्ति के फलस्वरूप जो कोशिकाओं, जो कोशिकाएँ होता है, कोशिका, ठीक है, कोशिकाओं में प्रोटीन का संश्लेषण होता है, ठीक है, जीनों द्वारा जैविक क्रियाओं या किसी उपापचयी परिपथ की अभिक्रियाओं के नियंत्रण को हम क्या कहते हैं, जीन नियमन यानी कि जीन रेगुलेशन कहते हैं। ठीक है, ऐसी क्रिया जिसके द्वारा जीन प्रोटीन के संश्लेषण को प्रारंभ अथवा बंद कर देते हैं उसे जीन अभिव्यक्ति का नियमन कहते हैं। <clears throat> चलो थोड़ा सा इसको समझ लेते हैं कि एक्चुअली में यहाँ पर ये हमसे क्या कहना चाह रहा है। हम्म। <clears throat> देखो अभी तक हमने क्या पढ़ा है, हमने पढ़ा है कि भाई ये जो डीएनए है, है ना, डीएनए से एमआरएनए बना हमारा, राइट, एमआरएनए बना, एमआरएनए से क्या हुआ, हमारी प्रोटीन सिंथेसिस की प्रोसेस हुई, ठीक है, जिसको हमने प्रोटीन क्या बोला, संश्लेषण बोला, ठीक, संश्लेषण, ठीक है ना, हमने क्या बोला इसको, प्रोटीन संश्लेषण बोला। लेकिन क्या आपने सोचा कि यहाँ पे जो भी प्रोसेस हुई एक्चुअली में वहां पे मेन रोल किसका था, सोचा आपने? हाँ, तो भैया सी, सीधी सी बात है, यहाँ पे मेन रोल हमारा हीरो मतलब जो था वो कोई और नहीं बल्कि वो था हमारा क्या, डीएनए भाई साहब, ठीक है। इसका क्या था, इसका मेन रोल था। इसको पता था कि भाई मुझे, इसके पास क्या था, इसके पास आनुवंशिक पदार्थ था, राइट, आनुवंशिक पदार्थ था इसके पास, है ना, इसके पास आनुवंशिक पदार्थ था। इसको पता था कि भाई साहब मुझे कौन सा प्रोटीन जो है, ठीक है, कौन से प्रोटीन के साथ मुझे क्या करना है, कब करना है, कैसे उसको करना है, कैसे यूज में लाना है, तो ये सारी की सारी प्रोसेस जो है उसको मालूम थी, ठीक है। इसीलिए लास्ट में जाके प्रोटीन सिंथेसिस होता है। किसकी मर्जी से होता है भाई, इसी की मर्जी से होता है, सिंपल एंड स्वीट, राइट, ठीक है। अब हम इसके अलावा ये भी बोल सकते हैं कि भाई जो डीएनए है वो क्या है, जीन खंडों से मिलके बना हुआ होता है। किससे, जो जीन खंड होते हैं उनसे मिलके बना हुआ होता है, है ना, जो जीन खंड होते हैं, ठीक है ना, तो ये जीन खंडों से मिलके बना हुआ होता है, ये हमको मालूम होता है, राइट, ठीक है, मालूम है कि जीन खंड है। अब क्या, अब यहाँ क्या होता है, यहाँ पर जो जीन खंड है, ठीक है, इसके साथ क्या होता है, हाँ, ये क्या कर रहा है, यहाँ जो ये जीन है, ये वाला जो जीन है, ये क्या कर रहा है, अपने आप को शो कर रहा है, मतलब दिखाता है कि हाँ मैं कुछ हूं, ठीक है। ये क्या कहता है कि मैं कुछ हूं भाई, मेरे बिना कुछ नहीं होगा, यानी कि हम कह सकते हैं शो कर रहा है मतलब एक्सप्रेस कर रहा है, है ना, हम ये भी कह सकते हैं क्या कर रहा है, ये खुद को एक्सप्रेस कर रहा है, ठीक है, क्या, प्रोटीन सिंथेसिस करके, क्या करके, प्रोटीन सिंथेसिस करके, यानी कि प्रोटीन संश्लेषण की जो क्रिया है वो करके अपने आप को क्या कर रहा है, ये एक्सप्रेस कर रहा है, ठीक है, तो ये जो एक्सप्रेशन है इस जीन का प्रोटीन संश्लेषण करने के लिए, ये क्या कहलाता है? जीन एक्सप्रेशन कहलाता है। ठीक है, क्या कहलाया ये? जीन एक्सप्रेशन, जीन एक्सप्रेशन। ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं? जिसको हम जीन अभिव्यक्ति कहते हैं। ठीक है, जीन अभिव्यक्ति कहते हैं। और ये ऐसा नहीं कि ये दिखाता रहेगा कि हाँ मेरा कोई मतलब क्या बोलते हैं जीन एक्सप्रेशन होता रहेगा, होता रहेगा, होता रहेगा। नहीं भाई, ये एक बार अपनी जीन अभिव्यक्ति दिखाएगा, शो करेगा, फिर रुक जाएगा, फिर से शो करेगा, रुक जाएगा, फिर से शो करेगा, रुक जाएगा। ठीक है, ऐसे होता है। ऐसे नहीं कि शो कर रहा है, कर रहा है, कर रहा है, कर रहा है, करता रह रहा है, नहीं, ऐसा नहीं होता है। ठीक है, तो यहाँ पर ये प्रोसेस होती है। ठीक है, अब हम यहाँ पे बात कर रहे हैं अपने मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक की, जो है भाई आपका लैक ऑपेरॉन। ठीक है, लैक ऑपेरॉन के बारे में हम बात कर रहे हैं। अब बेसिकली लैक ऑपेरॉन होता क्या है? हम्म, तो जो लैक ऑपेरॉन, ऑपेरॉन होता है, क्या होता है? ये अलग-अलग जीनों का समूह होता है। क्या होता है ये? अलग-अलग जीनों का समूह होता है। ठीक है, जो क्या करते हैं? प्रोटीन संश्लेषण में, प्रोटीन संश्लेषण की क्रिया करते हैं। ठीक है, करेक्ट, इतनी बात आ गई समझ में, है ना? ठीक है, अब भाई बात हम किसकी करते हैं? लैक ऑपेरॉन की। तो ये जो लैक ऑपेरॉन था, इसकी जानकारी किसने दी थी? इसकी जानकारी किसने दी थी? तो भाई इसकी जानकारी जैकब और मोनाड जी ने दी थी। ठीक है, इन दोनों ने दी थी। क्या बताया था इन्होंने? ई कोलाई के अंदर, है ना, इन्होंने क्या कहा कि भाई साहब ई कोलाई नाम की कोई चीज है। इन्होंने कहा कि ई कोलाई नाम की कोई चीज है, इस ई कोलाई के अंदर ये जो लैक ऑपेरॉन है, ठीक है, इसकी अवधारणा दी थी। ठीक है ना, इसकी क्या करी थी? अवधारणा दी थी इन्होंने। ठीक है, लैक ऑपेरॉन की जो अवधारणा थी किसके अंदर दी थी? ई कोलाई के अंदर दी थी। इतनी बात कितने बच्चों को समझ में आई? हाँ, क्लियर है इतनी बात? बोलो, क्लियर हो गई है ना? ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, जब हम ई कोलाई की बात कर रहे हैं तो ई कोलाई में हमको क्या पढ़ना है? लैक्टोज के अपचयन को पढ़ना है। जो लैक्टोज होता है, लैक्टोज के अपचयन, अपचयन को हम यहाँ पे पढ़ेंगे। ठीक है, दूसरा कि ई कोलाई की संरचना को हम देखेंगे। ठीक है, संरचना किसमें? लैक ओपेरॉन की, ओपेरॉन की, ठीक है। ई कोलाई में संरचना को देखेंगे, कौन सी संरचना को देखेंगे भैया? लैक ओपेरॉन की संरचना को देखेंगे, करेक्ट। इतनी बात समझ में आई है? बोलो, इतनी बात समझ में आई? अब भैया हम जानते हैं कि ई कोलाई के ओपेरॉन स्ट्रक्चर में क्या है। हम्म, चलो देखते हैं कि भाई हम ई कोलाई की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ई कोलाई की क्या, हाँ, ई कोलाई के ओपेरॉन, ओपेरॉन के स्ट्रक्चर की जब हम बात करेंगे तो यहाँ पर हम किसको देखेंगे? जीन को देखेंगे यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर हम किसको देखेंगे? जीन के बारे में बात करेंगे, ठीक है। अब ये जो ओपेरॉन है, ये जो ओपेरॉन है, ये क्या है भाई? हाँ, ये है लैक ओपेरॉन। ये ओपेरॉन क्या कर रहा है? लैक ओपेरॉन को बना रहा है, ठीक है। और यहां पर हम क्या देखेंगे? यहां पर हम देखेंगे लैक्टोज की उपा उपा पचय, ये क्या करेगा? क्रियाओं को नियंत्रित करेगा, ठीक है। ये जो लैक ओपेरॉन है ये क्या करेगा? लैक्टोज की उपापचय क्रियाओं को नियंत्रित करने का काम करेगा, करेक्ट, क्योंकि हम ई कोलाई में बात कर रहे हैं ना, ठीक है। तो लैक्टोज की उपापचय क्रियाओं को नियंत्रित करने का काम करेगा। जीन कौन से हैं? जीन देख लेते हैं, ठीक है। ये इस तरीके से तीन जीन मौजूद होते हैं हमारे पास, ठीक है। जेड हो गया, वाई हो गया और ए हो गया। और ये तीनों के तीनों क्या कहलाते हैं? तीनों के तीनों कहलाते हैं ये संरचनात्मक जीन, ठीक है। संरचना संरचनात्मक जीन जो आगे चल के क्या करते हैं? एमआरएनए की प्रोसेस करते हैं। आगे चल के क्या करेंगे? एमआरएनए की क्रिया करेंगे और उसके बाद प्रोटीन सिंथेसिस करेंगे, यानी कि प्रोटीन संश्लेषण करेंगे, ठीक है। इतनी बात सब बच्चों को क्लियर हो गई है, है ना? मुझे लगता नहीं है कि यहाँ तक कोई डाउट रहा होगा। क्लियर हो गई है, समझ में आ गया है? वेरी गुड, थम्स अप दिखा दो फटाफट से, समझ में आ गया है तो मैं आगे बढ़ जाती हूँ, है ना। चलो आगे बढ़ जाते हैं। तो इसके साथ साथ अच्छा हम ये भी कह सकते हैं कि भाई जो एंजाइम्स होते हैं देखो प्रोटीन से बने हुए होते हैं, राइट, ये चीज़ हम जानते हैं। अब यहाँ पर हम कह सकते हैं कि एमआरएनए से प्रोटीन सिंथेसिस हो रही है या एमआरएनए से क्या हो रहा है, एंजाइम बन रहे हैं, हम ये भी कह सकते हैं, ठीक। और इसके साथ साथ भैया हम क्या करेंगे अब, हाँ इसके साथ साथ हम एक और काम करेंगे कि चलो भाई हम बनाते हैं संरचना, ठीक है। किसकी संरचना बनाते हैं? लो ये क्या है आपके तीन एंजाइम आ जाएंगे पहली बात तो यहाँ पर, ठीक है, जेड वाई और ए, ये तीन एंजाइम आ गए। अब इनके साथ क्या जुड़ा हुआ होता है, एक ऑपरेटर जुड़ा हुआ होता है, है ना। इसको हमने बोला ओ, ये क्या है, ऑपरेटर, ठीक है, इस ऑपरेटर के साथ क्या जुड़ा हुआ होता है? प्रमोटर जुड़ा हुआ होता है, राइट, जो प्रमोट करता है। ये क्या है? पी, ये क्या है? प्रमोटर, ठीक है, प्रमोटर जुड़ा हुआ है यहाँ पे, ठीक। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, जब इसके साथ प्रमोटर जुड़ा हुआ है भाई, तो देखो ये ऑपरेटर क्या काम करता है। हाँ, ये जो ऑपरेटर है ये क्या काम करता है, ये एक बटन की तरह काम करता है, ठीक है। किसकी? बटन की तरह। क्या बटन की तरह कि भाई स्विच ऑफ और ऑन, है ना। ये क्या काम करता है? स्विच ऑफ और ऑन करने का जैसे काम करता है ये, ठीक है। क्या काम कर रहा है? स्विच ऑन और ऑफ करने का काम कर रहा है। और ये तीनों क्या थी हमारी? ऑब्वियसली हमें पता है ये तीनों हमारी संरचनात्मक इकाई थी, संरचनात्मक इकाई, राइट। ये संरचनात्मक इकाई है हमारे पास, है ना, यही है हमारे पास, ठीक है। और हमने कहा ये क्या कर रहा है? स्विच ऑफ और ऑन करने का काम कर रहा है, ठीक है। और प्रमोटर क्या काम करता है? हाँ, प्रमोटर क्या काम करता है, इसका क्या काम है? तो भाई ये एमआरएनए की क्रिया को स्टार्ट करने का काम करता है ये, ठीक है। अब इस प्रमोटर के पास एक और चीज जुड़ी हुई होती है, ये होता है लैक आई, ठीक है, जिसको हम क्या कहते हैं, जिसको हम कहते हैं संदमक जीन। देखो, क्योंकि बात यहाँ किसकी कर रहे हैं हम, ई कोलाई के बारे में हम बात कर रहे हैं, राइट। हम किसके बारे में बात कर रहे हैं यहाँ पर? ई कोलाई में लैक्टोज के बारे में बात कर रहे हैं ना हम यहाँ पर, है। तो ई कोलाई की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ई कोलाई में क्या है? ई कोलाई में यहाँ पर लैक आई जीन होता है, ठीक है। यहाँ पर क्या है? लैक आई जीन होता है, ठीक है। ये जो लैक आई जीन होता है ये क्या कहलाता है? संदमक जीन कहलाता है। क्या कहलाएगा ये? संदमक जीन कहलाता है, ठीक है। और इससे क्या होगा यहाँ पर? हाँ, इससे दमनकारी, इससे क्या होगा? दमनकारी एमआरएनए। इससे क्या बनेगा? दमनकारी एमआरएनए बनेगा, ठीक है। और इस दमनकारी एमआरएनए से क्या बनेगा? दमनकारी प्रोटीन सिंथेसिस होगी, है ना। क्या होगा? प्रोटीन होगा, ठीक। इसको किसी और कलर से दिखा देते हैं ताकि जब हम मैच करेंगे ना तो हमको दिक्कत ना हो। ये रहा आपका, ठीक है। हम इसको ऐसे दिखा देते हैं, ठीक है। लो दिखा दिया। ये क्या है? दमनकारी एमआरएनए और दमनकारी प्रोटीन है, ठीक है। अब क्या होगा भाई, ये जो एमआरएनए का निर्माण होगा तो यहाँ पर इसमें क्या है, एक एंजाइम की जरूरत होती है, हम जानते हैं, है ना। क्या इसके निर्माण के लिए, इसके निर्माण के लिए क्या होती है, हमें एक एंजाइम की जरूरत होती है, ये चीज हम जानते हैं, ठीक। लेकिन उससे पहले ये भी जान लो, एक और चीज जान लेते हैं। हम्म, अच्छा ठीक है, हमें कहा कि इसके निर्माण की जरूरत है, तो ठीक है, तो यहाँ कौन सा एंजाइम चाहिए हमको जब इसके निर्माण की जरूरत है तो? तो भैया यहाँ पर हमको एक एंजाइम चाहिए जिसका नाम क्या है, हाँ, आरएनए पॉलीमरेज, ठीक है। क्या है जिसका नाम?
आरएनए पॉलीमरेज, ठीक है, यहाँ आ गया, ये रहा आपका आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम, ये रहा, ठीक है। ये क्या है आपका आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम है, ठीक है, जो क्या करेगा, जो प्रमोटर से जाके जुड़ जाएगा, है ना, ये क्या करेगा, इस प्रमोटर से जाके जुड़ जाएगा और जो आगे का काम है वो स्टार्ट हो जाएगा, राइट। इतनी बात कितने बच्चों को समझ में आई? हाँ बताओ, इतनी बात कितने बच्चों को समझ में आ गई है कि हाँ ये खेल हुआ है? बोलो, आ गई समझ में, है ना? चलो इसको समझते हैं दूसरे तरीके से। हाँ देखो समझेंगे, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा टेक्स्ट है ये देख लेते हैं कि भैया लैक ओपेरॉन या लैक प्रचोलक क्या होता है, है ना, क्या होता है ये। तो लैक ओपेरॉन के बारे में स्पष्ट जानकारी अनुवांशिक फ्रैंकवॉस जैकब, जैकब व जैव रासायनिक जैकार्ड मोनाड ने दी थी, ठीक है, किसने दी थी? मोनाड ने दी थी, ठीक है, आपसी प्रयास से हो पाई थी इन दोनों के। उन्होंने पहली बार अनुलेखीय नियमित तंत्र के बारे में बताया, ठीक है। तो लैक प्रचोलक, यहाँ लैक का मतलब है लैक्टोज, ठीक है, में पॉलीसिस्ट्रॉनिक संरचना जीन का नियमन एक सामान्य उन्नायक व नियामक जीन द्वारा होता है, ठीक। इस तरह की व्यवस्था जीवाणु में बहुत सामान्य है, जिसे हम प्रचोलेख यानी कि ओपेरॉन कहते हैं, ठीक है। कुछ ऐसे उदाहरण है लैक प्रचालेख, ठीक है, ट्रिप प्रचोलेख यानी कि टीआरपी ओपेरॉन, एटा प्रचोलेख यानी कि ए आर ए ओपेरॉन, हिस प्रचोलक, ठीक है, व वेल प्रचोलक आदि होते हैं यहाँ पर, ठीक। फिर ई कोलाई में, जब हम ई कोलाई की बात कर रहे हैं, ठीक है, ई कोलाई में लैक्टोज के उपापचय की क्रिया को नियंत्रित करने वाले जीन को लेक ओपेरॉन कहते हैं, जो ऑलरेडी मैं बता चुकी हूँ। ये संरचनात्मक दृष्टि से चार भागों से मिलकर बना होता है, ठीक है। पहला मैंने बताया संरचनात्मक जीन, ठीक है, ऑलरेडी बताया मैंने आपको, हम्म, जिसमें हमने क्या पढ़ा, संरचनात्मक जीन कौन कौन से पढ़े हमने, हमने पढ़े भैया अपने जेड, वाई और ए, ये क्या है, संरचनात्मक जीन है, ठीक है, जो लैक ओपेरॉन के लिए संरचनात्मक जीन के तीन क्षेत्र पाए जाते हैं, ठीक है, जो एंजाइम के संश्लेषण की जो क्रिया होती है उसको नियंत्रित करते हैं, जेड, वाई और ए। दूसरा आता है वर्धन जीन यानी कि प्रमोटर जीन आता है हमारे पास, ठीक है। तो लैक ओपेरॉन का वह भाग जो आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम से जुड़कर अनुलेखन अनुलेखन का प्रारंभ करता है, जिसको हम किसको, किससे शो करते हैं? हाँ, प्रमोटर को, प्रमोटर को हम शो करते हैं पी से, राइट, पी से शो करते हैं। फिर आता है प्रचालक ऑपरेटर जीन, ठीक है, तो डीएनए का वो भाग जो अनुलेखन की क्रिया का नियमन करता है, राइट। फिर ऑपरेटर को हमने ओ से दिखाया ना, हम्म? फिर नियामक जीन यानी रेगुलेटर जीन आ जाता है। इस जीन से एक विशेष प्रकार का प्रोटीन संश्लेषित होता है, संश्लेषित होता है, ठीक है, जो दमनकारी की तरह कार्य करता है, राइट। चलो फिर लैक्टोज के उपापचय में लेक ऑपरेन की संरचनात्मक जीन के तीन खंड से अलग होकर एमआरएनए निर्मित होते हैं, जो तीन प्रकार के एंजाइमों का संश्लेषण करते हैं। पहला आ गया आपका, क्या आ गया आपका, जेड, जेड जीन गैलेक्टोसाइडेज, जो लैक्टोज से गैलेक्टोज व ग्लूकोज का निर्माण करता है। फिर आ गया आपका वाई जीन, ठीक है, तो यहाँ एंजाइम का कूटलेखन होता है। फिर आ गया ए पार्ट, जो जीन गैलेक्टोज, गैलेक्टोसाइज ट्रॉस एसिल, एसिटिलेज आता है यहाँ पर, ठीक है, जिसके बारे में अभी हम बात करेंगे। फिर यहाँ पर दो केस आ जाते हैं हमारे पास। तो पहले केस में हम बात करेंगे कि ई कोलाई में लैक्टोज की अनुपस्थिति, यानी कि जब वो प्रेजेंट नहीं होता है, एब्सेंट होता है वहां पे, तो क्या होता है, है ना। तो हम एब्सेंट के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो एब्सेंट के बारे में हम बात करेंगे तो भाई चलो बना लेते हैं पहले अपना कि हमारे पास क्या आ गया। ये हमारे पास आ गया जेड, ठीक है, वाई और ए। ये क्या है हमारी संरचनात्मक है हमारी जीन, ये तीनों के तीनों, ठीक है। फिर यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर हमको मालूम है कि यहाँ पर एक ऑपरेटर जुड़ा हुआ होता है इसके साथ, इस तरीके से। ये रहा आपका ऑपरेटर। ऑपरेटर से पहले कौन होता है, प्रमोटर होता है। यही बात की है हमने अभी तक, है ना। ये रहा प्रमोटर। फिर जब हम लैक्टोज की बात कर रहे हैं ई कोलाई में, तो यहाँ पर कौन मौजूद है, तो यहाँ पर मौजूद है आपका लैक आई, ठीक है। क्या मौजूद है यहाँ पे, लैक आई मौजूद है, ठीक है। अब लैक आई को भी जब आगे काम करना है तो यानी कि भैया यहाँ पर प्रमोटर की तो जरूरत है ही, जो इस चीज को स्टार्ट करेगा। और इसके साथ साथ यहाँ पर हमने बोला जब एमआरए बन, एमआरएनए बन रहा है तो यानी कि हमको क्या चाहिए, यहाँ पर आरएनए पॉलीमरेज चाहिए। आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम की यहाँ पर जरूरत है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या बोला, ये सब कहाँ हो रहा है, ई कोलाई की सेल के अंदर हो रहा है, ठीक है। तो ये क्या है आपकी ई कोलाई की सेल है, यानी कि ये क्या है, कोशिका है, ठीक है। ई कोलाई कोशिका, इसके अंदर हो रहा है सब कुछ, ठीक है। किसके अंदर हो रहा है, ये ई कोलाई की कोशिका के अंदर हो रहा है। अब यहाँ पर ये जो आरएनए पॉलीमरेज है ये क्या काम करेगा, हाँ ये क्या काम करेगा, ये क्या करेगा भाई, ये प्रमोटर से जाके जुड़ जाएगा, ठीक है ना। ये क्या करेगा, ये जो प्रमोटर है, ठीक है, इससे आके जुड़ जाएगा प्रमोटर से। फिर प्रमोटर से आके जुड़ जाएगा, फिर क्या होगा भाई, हाँ अनुलेखन यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। जब ये जुड़ जाएगा इससे आके, तो यहाँ पर क्या शुरू होगा, अनुलेखन, यहाँ पे अनुलेखन क्या होगा, स्टार्ट होगा, ठीक है ना। यहाँ पर क्या होगा, अनुलेखन की क्रिया यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगी। जब अनुलेखन की क्रिया यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगी तो इसका मतलब यहाँ पे क्या होगा, हाँ इसका मतलब कि ये आरएनए पॉलीमरेज यहाँ पे भी है और जब यहाँ पर पी है तो यहाँ पर भी होगा आरएनए पॉलीमरेज, ठीक है, इससे जुड़ जाएगा। जुड़ गया तो क्या हुआ, अनुलेखन यहाँ पे शुरू हो गया। जब अनुलेखन यहाँ पे शुरू हो गया है तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, हाँ मतलब कि क्या होगा यहाँ पे, अ, पहले तो यहाँ पे कि लैक आई जो है ये लैक आई को क्या करेगा, अनुलेखित करेगा, ठीक है। ये क्या कर रहा है, लैक आई को अनुलेखित करेगा, पहली चीज तो है ना। ये जो लैक आई है ये क्या करेगा, इसको अनुलेखित करेगा। ये जो आरएनए पॉलीमरेज है ये लैक आई को क्या करेगा, अनुलेखित करेगा। और उसके बाद क्या होगा, उसके बाद भाई दमनकारी क्या बनेगा आपका, एमआरएनए बनेगा। देखो यहाँ हमने देखा था, ये देखो, ठीक है, दमनकारी एमआरएनए फिर दमनकारी प्रोटीन बनेगा, ठीक है। तो यहाँ क्या बना हमारे पास, सबसे पहले यहाँ पर देखो दूसरे कलर से लिख देते हैं यहाँ पर ताकि आपको समझने में दिक्कत ना हो। देखो यहाँ क्या बना, दमनकारी एमआरएनए, फिर क्या बना इससे, दमनकारी प्रोटीन, ठीक है। अब इस दमनकारी प्रोटीन को क्या करेगा ये दमनकारी प्रोटीन, हमने क्या कहा यहाँ पे क्या है भाई, ई कोलाई में लैक्टोज की अनुपस्थिति, यानी कि यहाँ पर लैक्टोज नहीं है, लैक्टोज नहीं है तो ये क्या करेगा, ये जो दमनकारी है, ठीक है, प्रोटीन, ये क्या करेगा, ये सीधे जाके इस ऑपरेटर से जुड़ जाएगा, ठीक है। यहाँ पहुंच गया ये, ये सीधे जाके क्या हो गया, इससे जुड़ जाएगा, ठीक है, जुड़ जाएगा। और यहाँ पे क्या कर लेगा, एक बॉन्ड बना लेता है, ठीक है, बॉन्ड बना लेगा, जिससे क्या होगा भाई, यहाँ पर स्विच ऑफ की प्रोसेस हो जाएगी। मतलब स्विच ऑफ मतलब कि भाई यहाँ पर क्या है, जितना भी काम आगे होना था वो नहीं होगा, वो यहीं का यहीं रुक जाएगा, ठीक है। ये कब होगा, जब लैक्टोज अनुपस्थित होगा, ठीक है, जब यहाँ पर लैक्टोज क्या होगा, अनुपस्थित होगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है भाई, हाँ यहाँ पर जब क्या बोला मैंने, जब यहाँ पर स्विच ऑफ हो जाएगा तो ये जो क्या था, तो यहाँ पर ये आरएनए पॉलीमरेज था, इससे क्या है, नहीं जुड़ेगा, ठीक, इससे नहीं जुड़ेगा। जब ये इससे नहीं जुड़ेगा तो क्या होगा, तो जो जीन है ये तीनों के तीनों, ये क्या होंगे, एक्टिवेट नहीं होंगे, एक्टिवेट नहीं होंगे, ठीक है, ये तीनों के तीनों एक्टिवेट नहीं होंगे। एक्टिवेट नहीं होंगे तो क्या होगा, अनुलेखन नहीं होगा। अनुलेखन नहीं होगा मतलब प्रोटीन संश्लेषण नहीं होगा, यानी प्रोटीन सिंथेसिस नहीं होगा। करेक्ट? इतनी बात समझ में आ गई कि यहाँ पर ये चलता है, राइट। पहला केस तो ये आ गया हमारे पास, है ना। देखो, और दूसरा केस क्या आता है कि ई कोलाई में लैक्टोज की उपस्थिति, यानी कि अब हम बात करेंगे जब यहाँ पर लैक्टोज प्रेजेंट है, ठीक है। चलो फिर से बना लेते हैं। हम्म, ये रही आपके Z, Y और A, ये तीनों क्या है आपकी संरचनात्मक इकाई है। इसके साथ क्या जुड़ा है आपका यहाँ पे, ओपेरॉन जुड़ा है, ये आ गया। ओपेरॉन के साथ क्या जुड़ा है आपका, प्रमोटर, ठीक है, ये रहा आपका प्रमोटर। प्रमोटर के साथ क्या जुड़ा है, लैक आई, है ना, क्योंकि लैक्टोज की बात कर रहे हैं हम तो लैक आई जुड़ा है। अब लैक आई को काम करने के लिए भी तो एक प्रमोटर की जरूरत है, है ना। तो यहाँ पर क्या है, एक और प्रमोटर है, ठीक है। तो यहाँ पर है। फिर हमने क्या बोला, यहाँ पर क्या है, आरएनए पॉलीमरेज है, है ना। हमने क्या बोला कि यहाँ क्या है, आरएनए पॉलीमरेज है, ठीक है, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर, ये क्या है आपके आरएनए पॉलीमरेज है दोनों के दोनों, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, हाँ, तो हमने बोला कि भाई यहाँ पे कंडीशन ये है कि क्या है, हाँ, कि लैक्टोज यहाँ पर उपस्थित है। तो हमने कहा कि ये भी कोशिका के अंदर ही हो रहा है ना सब कुछ, है ना, ये भी कहाँ हो रहा है, कोशिका के अंदर हो रहा है। ये क्या है आपकी ई कोलाई कोशिका, और हमने कहा कि इसके अंदर लैक्टोज यहाँ पर मौजूद है, ये आपके लैक्टोज है, ये लैक्टोज हो गया, ठीक है, लैक्टोज हो गया, ठीक है। तो लैक्टोज यहाँ पे ऑलरेडी मौजूद है, हम ये बात कर रहे हैं यहाँ पर। अब क्या होगा, जब यहाँ पर लैक्टोज मौजूद है तो बताओ क्या प्रोसेस होगी यहाँ पे, हाँ क्या प्रोसेस होगी, बोलो बोलो जल्दी, क्या होगा फिर यहाँ पे। हाँ, जब हमने कहा लैक्टोज मौजूद है यहाँ पे तो क्या होगा भाई, ये जो आरएनए पॉलीमरेज है ये इसके साथ जाके जुड़ जाएगा, इसके साथ जाके जुड़ेगा तो हमने क्या बोला, यहाँ पे अनुलेखन की क्रिया स्टार्ट होगी, ठीक, क्या हो गया, अनुलेखन स्टार्ट हो गया, ठीक है। यहाँ जब जुड़ गया तो क्या हो गया, अनुलेखन यहाँ पे स्टार्ट हो गया है। अब यहाँ अनुलेखन स्टार्ट हो गया है, फिर क्या हुआ है, हम्म भाई ये जो लैक आई था ये क्या करेगा, ये दमनकारी एमआरएनए बना देगा जब यह अनुलेखन शुरू हुआ है, फिर दमनकारी प्रोटीन बनेगा, दमनकारी प्रोटीन बन गया, ठीक है। अब ये जो दमनकारी प्रोटीन है, ये जो दमनकारी प्रोटीन है ये क्या करेगा, ये इन लैक्टोज के साथ जाके जुड़ जाता है, ठीक है, ये क्या करता है, इन लैक्टोज के साथ जाके यहाँ पर जुड़ जाता है, राइट। अब ये इसके साथ जुड़ जाएगा, मतलब कि ये तो खाली है, ये तो खाली है अभी, ये खाली है तो क्या होगा, हाँ यहाँ पर ये जो आरएनए पॉलीमरेज है, ठीक, ये क्या करेगा, इसके साथ जाके जुड़ जाएगा, ठीक। इसने क्या किया, इसके साथ जाके जुड़ गया। अब इसके साथ जाके जुड़ गया तो क्या हो गया, हाँ बताओ, जब इसके साथ जाके जुड़ गया है तो Z, Y और A, यहाँ क्या होगा भाई, जब जुड़ गया है तो यहाँ पर क्रिया शुरू कर दी इसने, तो ये जो Z, Y और A है ये क्या करेंगे, ये mRNA बनाने का काम शुरू कर देंगे, है ना, M R A, mRNA बनाएंगे, ठीक, mRNA बनाएंगे, इसका मतलब यहाँ पे क्या होगा, प्रोटीन संश्लेषण होगा, प्रोटीन संश्लेषण की क्रिया यहाँ पे शुरू हो जाएगी, है ना, प्रोटीन संश्लेषण होगा यहाँ पे, इसका मतलब, राइट, यही बात की हमने अभी, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है भाई, यहाँ पर ये जो Z है, ये Z क्या काम करता है, ये जो Z है ये एक बीटा गैलेक्टोसाइडेज नाम का एंजाइम है इसके पास, ठीक है, ये बनाता है। ये क्या काम करता है, ये ना जो लैक्टोज होता है, है ना, ये जो लैक्टोज है इसको ब्रेक कर देता है दो चीजों में, एक तो आपका गैलेक्टोज में, गैलेक्टोज में ब्रेक करता है और दूसरा किसमें करता है, ग्लूकोज में, ठीक है। तो ये एंजाइम लैक्टोज को इन दो में डिवाइड कर देता है। अब सोचने वाली बात है, जब यहाँ पर ये इस लैक्टोज को ब्रेक कर रहा है तो यहाँ पे भी तो लैक्टोज मौजूद है, तो ये क्या काम करेगा, ये जो बीटा गैलेक्टोसाइड है ये इन दोनों को भी तोड़ देगा। किस में तोड़ देगा, गैलेक्टोज में और ग्लूकोज में तोड़ देगा। अब हमने कहा था कि ये जो प्रोटीन है दमनकारी, ये इससे जुड़ गया था। अब जब भाई ये भी टूट गया है तो ये तो अकेला रह गया, रह गया अकेला, है ना। तो ये जो होगा ये कहाँ जाके जुड़ जाएगा आपका, हम्म, ये कहाँ जाके जुड़ जाएगा, ये जुड़ जाएगा इस ओपरॉन के साथ जाके, यहाँ आके ये जुड़ गया, ये इससे जुड़ जाएगा। तो इसका मतलब क्या होगा, हाँ, जब ये अभी तक ये स्विच ऑन है, ठीक है, क्योंकि ये जुड़ा नहीं था, है ना, ये इसके साथ जुड़ा हुआ था तब तक ये स्विच ऑन था। अब जब ये गैलेक्टोज टूट गया है तो क्या हुआ है, ये फ्री हो गया, ये फ्री हो गया तो ये इसके साथ जाए जुड़ जाएगा, और क्या हो जाएगा, जब ये ऑपरेटर से जुड़ जाएगा तो सारे काम फिर आगे के बंद हो जाएंगे और यहाँ क्या हो जाएगा, स्विच ऑफ हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर ये खेल होता है। ओके, तो अब इतनी बात कितने बच्चों को समझ में आ गई है कि अच्छा यहाँ पर ये हुआ है, है ना, क्लियर? बिल्कुल डाउट कोई उम्मीद तो नहीं है कि कोई डाउट होनी चाहिए, है ना? क्यों? हम्म, नहीं है ना कोई डाउट?
तो देखो यहाँ पर लैक ऑपरेन के द्वारा उपापचय की क्रियाओं में अवस्थाओं में, दो अवस्थाओं में संपन्न होती है, जो मैंने बोला कि भैया एक तो अनुपस्थिति में और एक उपस्थिति में, तो दो इस तरीके से यहाँ पे आपको दिखा दी गई है। ठीक है, इतनी बात कितने बच्चों को क्लियर है? क्लियर है? यहाँ पर मानव जीनोम परियोजना के बारे में हम बात करते हैं। हम्म, तो भाई जीनोम का मतलब क्या है? तो जब मैं जीनोम बोलूंगी, ये रहा जीनोम, तो जीनोम का मतलब होता है कि जीनों का व्यवस्थित क्रम। ठीक है, जो जीनों का व्यवस्थित क्रम होता है उसको हम क्या कहते हैं? जीनोम बोलते हैं, राइट। ठीक, चलो जी मान लेते हैं इसको हमने ये बोला। ठीक, अगर हम सेल की बात करते हैं कि भैया एक सेल है, हाँ सेल यानी कि कोशिका, ये रही आपकी कोशिका, ठीक है, जिसको हम क्या कहते हैं? सेल कहते हैं। अब ये क्या है? अगुणित गुणसूत्र है इसमें, ठीक है, अगुणित गुणसूत्र यानी कि एन की बात करते हैं, एन है इसमें, जो क्या होता है? जो होता है न्यूक्लियोटाइड, ठीक है, जो क्या कहलाता है? न्यूक्लियोटाइड। ठीक है, और जो अगुणित गुणसूत्र है, ये जो एन है, इसकी वैल्यू लगभग कितनी होती है? थ्री इंटू टेन की पावर नाइन बीपी। ये चीज आपको याद रखने की बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है कि आपसे पूछा जा सकता है कि अगुणित गुणसूत्र, गुणसूत्र की वैल्यू क्या होती है, तो थ्री इंटू टेन की पावर नाइन बीपी इसकी वैल्यू है, राइट। चलो इतना समझ लेते हैं। फिर आता है मानव जीनोम परियोजना। ठीक है, तो जब मानव जीनोम परियोजना की बात करते हैं तो इसमें हम क्या लिख सकते हैं? तो इसमें हम लिख सकते हैं भाई कि जो आनुवंशिक, जो आनुवंशिक अभियांत्रिक, आनुवंशिक अभियांत्रिक तकनीकों, तकनीकों के विकास से किसी भी, किसी भी, किसी भी डीएनए खंड, डीएनए खंड को विलगित व क्लोन किया जा सकता है। ठीक है, तो पहला पॉइंट क्या आया हमारे पास कि भाई अनुवंशिक अभियांत्रिकी तकनीकों के विकास से किसी भी डीएनए खंड को विलगित या फिर क्लोन किया जा सकता है। ठीक है, जब विकास होगा यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर क्या होगा, प्रोग्रेस होगी, ग्रोथ होगी, तभी तो यहाँ पर क्या होगा, हम उसको विलगित भी कर सकते हैं और क्लोन भी कर सकते हैं। वरना जब कोई टेक्निक ही नहीं है हमारे पास तो कैसे करेंगे हम, सिंपल सी चीज़ है। ठीक, नंबर टू पे हम लिख सकते हैं कि भाई जो डीएनए अनुक्रम है, ठीक है, नंबर टू पे आप लिखोगे कि डीएनए अनुक्रमों, डीएनए अनुक्रमों को शीघ्र जानने के लिए, शीघ्र जानने के लिए साधारण तकनीक के विकास से, तकनीक के विकास से 1990 में मानव जीनोम, मानव जीनोम के अनुक्रमों, अनुक्रमों का पता लगाने के लिए, पता लगाने के लिए महत्व, महत्वाकांक्षी, महत्वाकांक्षी परियोजना, महत्वाकांक्षी परियोजना की शुरुआत हुई, शुरुआत, शुरुआत हुई। ठीक है, जिसको हमने क्या कहा, ये जो यहाँ पर मानव, मानव जीनोम के अनुक्रमों का जो पता लगाने के लिए एक परियोजना स्टार्ट करी, इस परियोजना को हमने क्या कहा, मानव जीनोम। ये जो परियोजना थी इसको हमने क्या कहा, मानव जीनोम योजना। ठीक है, जिसको हम क्या कहते हैं, एच जी पी भी कहते हैं। अब ये जो मानव जीनोम जो है, ये जो मानव जीनोम है, ठीक है, अगर मैं इसकी एक लगभग वैल्यू बोलूं कि लगभग कितनी वैल्यू है इसकी, तो लगभग ये कितनी होती है, थ्री इंटू टेन की पावर नाइन क्षार युग्म। ये क्या है, इसकी वैल्यू है, राइट। ये दो पॉइंट मुझे लगता है कि आप लोगों को क्लियर हो गए होंगे, है ना। चलो अब आते हैं कि भाई ये तो परियोजना के बारे में था इसका, लेकिन इसका लक्ष्य क्या था, कि ऐसी क्या चीजें थी कि जिसके लिए भाई ये सब चीजें करनी पड़ी। तो चलो लक्ष्य के बारे में जानते हैं कि अच्छा इसका लक्ष्य ये है। हाँ, तो चलो एच जी पी के लक्ष्य यानी गोल्स ऑफ एच जी पी। ठीक है, ह्यूमन, एच जी पी का मतलब क्या है, ह्यूमन, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट। ठीक है ना, क्या है ये, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट। चलो अब इसके नीड क्यों थी भाई कि जो मानव डीएनए होता है, है ना, कि यहाँ लिखते हैं कि जो मानव डीएनए में मिलने वाले, मिलने वाले लगभग, अरे बाप रे, मिलने वाले लगभग लगभग क्या टू ट्वेंटी ट्वेंटी थाउजेंड से लेके ट्वेंटी फाइव थाउजेंड जीनों के बारे में पता लगाना, पहली चीज बारे में पता लगाना, ठीक है, पहली चीज ये आ गई यहाँ पर। दूसरा क्या आया इनके सामने, हाँ दूसरा आ गया भाई जो मानव डीएनए है, मानव डीएनए को बनाने वाले, बनाने वाले क्या तीन बिलियन, तीन बिलियन रासायनिक क्षार युग्म, क्षार युग्मों का जो अनुक्रम है, युग्मों का अनुक्रम या को, आ, को आ, अनुक्रमों को, युग्मकों के, के अनुक्रमों को निर्धारित करना, है ना, निर्धारित करना, ठीक है। दो चीज तो ये हो गई कि भाई इतने जो जीन हैं इनके बारे में पता लगाना कि हमारे शरीर में ये जीन क्या है, कैसे काम कर रहे हैं, क्या है, ठीक है। और फिर जो मानव डीएनए है, ठीक है, तो जो मानव डीएनए इसको बनाने वाले तीन बिलियन रासायनिक क्षार युग्मक जो होते हैं, ठीक है, ये जो क्षार युग्मक है इनका जो अनुक्रम है इसको निर्धारित करना, दूसरी चीज, ठीक, इनको निर्धारित करना। फिर तीसरी चीज क्या आ जाती है हमारे पास कि भाई जानकारी को क्या करना है, जो जानकारी है, जानकारी को आंकड़ों के रूप में रखना, ठीक है, आंकड़ों के रूप में इनको इकट्ठा करके रखना, ये क्या है इनका दूसरा काम, तीसरा काम मतलब। तो ये क्या है, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो यहाँ पर जिनके बारे में हम बात कर रहे हैं, ठीक है। अब ठीक है, इनके हमने लक्ष्य के बारे में बात कर ली, गोल के बारे में बात कर ली, पर इनकी कार्य प्रणाली क्या है उसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं, ठीक है। कार्य प्रणाली यानी कि भाई मेथड, मेथोडोलॉजीज क्या है इनकी, किसके ऊपर ये सारी चीजें बेस्ड है। तो जब हम इसके बारे में बात करेंगे तो यहाँ पर दो मेन इंपॉर्टेंट तरीके आते हैं, है ना, दो तरीके आते हैं यहाँ पे, ठीक है, दो तरीके। तो जब हम पहले तरीके की बात करते हैं तो पहला तरीका हमारे पास क्या आता है यहाँ पर, पहला आता है आपका व्यक्त अनुक्रम गुणी, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, एक्सप्रेस्ड सीक्वेंसेस या सीक्वेंस, सीक्वेंस, अरे बाप रे स्पेलिंग गलत हो गई, हम्म sequence, Q U E N C E, sequence tags, ठीक है, जिसको हम और क्या कहते हैं, जिसको हम ई एस टी एस भी कहते हैं, राइट। अब यहाँ पे क्या आता है, हम्म, यहाँ पर उन सभी जीनों की पहचान, जीनों की पहचान करना जो आरएनए के रूप में व्यक्त होते हैं, ठीक है, व्यक्त होते हैं। तो यहाँ पर क्या काम है इसका कि भाई जो वो सारे के सारे जीन जो आरएनए के रूप में व्यक्त हो रहे हैं उनकी पहचान करना इसका काम है, ठीक है। दूसरा क्या आ जाता है हमारे पास, हाँ दूसरा हमारे पास आता है भाई अनुकरण, अनुक्रम टिप्पण, ठीक है, जिसको हम क्या कहते हैं, जिसको हम कहते हैं सीक्वेंस एनोटेशन, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, तो यहाँ पर क्या है, जो जीन होते हैं, है ना, यहाँ क्या है, जीनों से, जीनों से मिलने वाले, मिलने वाले सभी जीनोम, सभी जीनोम के व्यक्तिक व अव्यक्तिक अनुक्रमों की, अनुक्रमों की जानकारी प्राप्त कर उनके कार्य को निर्धारित करना, उनके कार्यों को, उनके कार्य को निर्धारित करना, ठीक है। तो ये सारी चीजें क्या है कि भाई जितने भी अनुक्रम वहां पे हैं उनकी जानकारी प्राप्त कर लो और जो उनके काम है उनको निर्धारित कर दो, ठीक है। तो ये क्या है, ये भाई इनकी क्या है, कार्य प्रणाली है, यानी कि मेथोडो-, मेथोडोलॉजीज हैं ये सारी की सारी, ठीक है। चलो इसके बाद एक और छोटा सा टॉपिक आता है क्या, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, ठीक है, जिसके बारे में हम बात करेंगे। तो जो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग है इसके बारे में सभी लोगों ने बहुत कुछ सुना होगा, है ना। डीएनए फिंगर प्रिंटिंग, सबने सुना है, आए दिन आप लोग इसको सुनते हो मूवीज में, सीरीज में, है ना, और क्या है टीवी सीरियल्स हो गए, या कभी-कभी न्यूज़पेपर में, न्यूज़ में, हर जगह सुनते हो। तो बेसिकली डीएनए फिंगरप्रिंटिंग है क्या, क्या काम करती है ये? हम्म तो भाई जानने वाली बात यह है कि जो 99.9% डीएनए होता है, है ना, कि भाई मैं कहती हूँ 99.9% जो डीएनए है, ठीक है, सबका, ठीक है, जो सबका है वो क्या है, एक सा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक सा है, लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है भाई कि जो यहाँ पर 0.1% की बात हो रही है, ये जो 0.1% डीएनए है, ठीक है, ये क्या है, ये अलग है, ठीक है। और ये जो 0.1% होता है ना, इसी के बेसिस पे हम क्या करते हैं, क्रिमिनल की पहचान कर लेते हैं, माता-पिता की पहचान कर लेते हैं, बच्चों की पहचान कर लेते हैं, बीमारियों की पहचान कर लेते हैं। वो जो ये 1% है, 0.1%, इसके बेसिस पे सारे खेल हो जाते हैं, ठीक है। और इसके साथ साथ यहाँ पर हम ये भी कह सकते हैं कि जो पुनरावृत्ति होती है, ठीक है, इंपॉर्टेंट चीज है कि भाई जो पुनरावृत्ति है, ठीक है, तो इस पुनरावृत्ति के आधार पर, इसके आधार पर क्या होता है, डीएनए एक दूसरे से अलग होते हैं, राइट, ठीक है। इतनी चीज क्लियर, हम्म क्लियर हो गई ना। दूसरी चीज ये कि ये जो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग होती है, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं डीएनए उंगली छापी <laughs> है ना, क्या बोलते हैं इसको, डीएनए अंगुली छापी, ठीक है, ये भी कहा जाता है, राइट। चलो थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं हम कि बहुत जगह इस डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का यूज होता है, जो हम लोग ऑलरेडी बात कर चुके हैं। तो हमने क्या बोला कि डीएनए अंगुली छापी, जिसको हम क्या बोलते हैं भाई, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग बोलते हैं जिसको हम। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर जो डीएनए के क्या होते हैं, अनुक्रम होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करते हैं हम कि डीएनए जो होता है कि डीएनए के अनुक्रम में मिलने वाले, मिलने वाले अंतर व्यक्ति विशेष, व्यक्ति विशेष के समलक्षणीय रूप के समलक्षणीय रूप आकार को निर्धारित निर्धारित करते हैं, राइट। पहली तो चीज़ यहाँ पर ये आ जाती है जब हम डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की बात करते हैं कि भाई जो डीएनए के अनुक्रम है इनमें मिलने वाला जो अंतर है ना, तो किसी भी जो व्यक्ति विशेष है उनके बीच में जो डिफरेंसेस हो रहा है उसके जो है क्या रूप और आकार को क्या कर रहे हैं, निर्धारित कर रहे हैं, वो जो अंतर होते हैं। दूसरी चीज़ क्या बात आ रही है यहाँ पर कि जो किसी का भी, किसी का उद्देश्य दो व्यक्तियों या किसी जनसंख्या के लोगों के बीच, लोगों के बीच आनुवंशिक विभिन्नता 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 का पता लगाना हो तो हमेशा हम क्या करते हैं, जब पता लगाना है तो जो डीएनए है, हमेशा हम क्या करते हैं, जो डीएनए है, डीएनए का अनुक्रम अनुक्रम ज्ञात करना होगा, ठीक है। जो ज्ञात करना होगा, पता लगाना होगा, भाई दो व्यक्तियों की बात हो रही है चलो फिर भी सिंपल है, लेकिन अगर हम जनसंख्या के लोगों की बात करें तो यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा क्या हो जाता है, टफ हो जाता है, मुश्किल काम हो जाता है, ठीक है। कैसे पता लगाओगे, है ना। अब यहाँ पे बात है भाई किसने खोज करी थी इसकी, किसने बताया था, तो यहाँ पर क्या था, एक वैज्ञानिक जी आए थे जिनका नाम क्या था, एलेक, एलेक जेफरिस, ठीक है। इन्होंने कब करी थी, 1985 में करी थी, ठीक है। दूसरी चीज हम क्या कह सकते हैं, दूसरी चीज यह कह सकते हैं कि भाई ये क्या है, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, प्रिंटिंग दो व्यक्तियों के डीएनए की तुलना होती है, यहाँ पर तुलना होती है, ठीक है। फिर हम क्या कर सकते हैं, अगर हम किसी को पता लगाना है कि कौन क्या काम कर रहा है, कैसे कर रहा है या किसने किया है, तो हम क्या कर सकते हैं, डीएनए का पृथक्करण करेंगे हम, है ना। तो हम डीएनए का पृथक्करण कैसे कर सकते हैं, हाँ बताओ, इसका पृथक्करण कैसे कर सकते हैं हम डीएनए का, किस किस चीज से ले सकते हैं हम, हम्म तो भाई सिंपल सी चीज है, ये हम किसका ले सकते हैं, हमारी कोशिका से ले सकते हैं, है ना। कोशिका यानी कि जो हमारी सेल है, ठीक।
सेल ले सकते हैं, या जो हमारा क्या है, थूक जिसको हम बोलते हैं, लार बोला हमने, लार से ले सकते हैं। और किससे ले सकते हैं भैया, हमारे शुक्राणु हो गए, है ना, यानी कि जो स्पर्म हो गए हैं, हमारा रक्त हो गया है, ठीक है, हमारे बाल हो गए हैं, तो इन सभी के सभी चीज़ों से क्या है, आप डीएनए को पृथक कर सकते हैं, राइट। इतनी चीज़ सबको क्लियर हो गई है। हम्म, और इसी के साथ क्या है, इसी के साथ भाई हमने अपना चैप्टर यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। जितने भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें थी यहाँ पर हमने कवर कर ली हैं, ठीक है। बहुत मज़ेदार टॉपिक था, ठीक है। ये दोनों टॉपिक पढ़ने में वाकई में बहुत ज़्यादा मज़े आए, है ना। चलो फिर ये चैप्टर फाइनली यहाँ कंप्लीट हो गया है। मिलते हैं एक और नए और इंटरेस्टिंग से चैप्टर के साथ। तब तक के लिए आप लोग खुश रहिए, अच्छे से रहिए और अपना ध्यान रखिए, ठीक है। Bye bye.